सब्सक्राइब करें स्टडी विद प्रोफेशनल क्लासेस को और प्रेस करें bell icon for new updated videos के लिए।
Hello everyone, welcome to my channel study with professional classes. So friends, हम यूनिट वन की बुलेट तीन कंप्लीट कर चुके हैं। आज जो हम करेंगे वो है बुलेट फोर, जिसमें हम टॉपिक्स कवर करेंगे ये सारे F D I, F P I plus cost benefit analysis. So friends, video अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक पेज, टेलीग्राम ग्रुप और इंस्टा पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो देखो फ्रेंड्स, ये है कॉमर्स यूजीसी नेट कॉमर्स का पूरा सिलेबस, जिसमें मैं बुलेट वन, बुलेट टू और बुलेट थ्री कंप्लीट करा चुकी हूँ। जो आज कर रहे हैं वो है bullet four, F D I, F P I plus cost benefit analysis. ये सारे हम टॉपिक कवर करेंगे बुलेट फोर के, F D I, F P I plus cost benefit analysis, home and host countries plus trends of F D I policies. तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट। अब फॉरेन इन्वेस्टमेंट होता क्या है? एक कंट्री दूसरी कंट्री में जो इन्वेस्ट करती है, इन्वेस्ट करती है वो सारे हमारे क्या कहलाते हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट। सपोज ये एक कंट्री है इंडिया, दूसरी कंट्री है ऑस्ट्रेलिया। अब ऑस्ट्रेलिया क्या करती है, F D I, F D I या एफ पी आई, इसके थ्रू क्या करती है कंपनी यहाँ पर इन्वेस्ट करती हैं। एफ डी आई के थ्रू या एफ पी आई के थ्रू कंपनी क्या करती हैं, दूसरी कंपनी में इन्वेस्ट करती हैं थ्रू the cash, ठीक है। ये सब कुछ के थ्रू क्या करती है वो इन्वेस्ट करती है, शेयर, कैश या प्रॉपर्टी परचेज। तो उस कंट्री में वो क्या करती है, वहाँ पर जाकर इन्वेस्टमेंट करती है। तो इसको हम कहते हैं फॉरेन इन्वेस्टमेंट, कि एक कंट्री दूसरी कंट्री में जाकर इन्वेस्टमेंट करती है, that's called foreign investment. तो foreign investment involve investment of funds abroad in exchange of financial return. वो इसलिए इन्वेस्ट करती है कि उसके बदले उसे क्या मिल सके, फाइनेंशियल रिटर्न मिल, मिल सके, लाइक प्रॉफिट, ठीक है। जैसे वो शेयर में इन्वेस्ट कर रही है या वहाँ पर जाकर एक अपना पर्टिकुलर, अ, जो है इन्वेस्टमेंट करती है, कोई फर्नीचर खरीद लेती है या कुछ लैंड परचेज कर लेती है, बिजनेस इस्टेब्लिश करती है या वहाँ की कंपनी को पर्टिकुलर परचेज कर लेती है। तो ये क्या करती है, वहाँ पर जाके वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट करती है, ठीक है। तो वो किस लिए करती है ऐसा, जिससे कि उसके बदले उसे, अ, फाइनेंशियल रिटर्न मिल सके या बेनिफिट मिल सके, प्रॉफिट मिल सके, तो इसलिए कंपनीज ऐसा करती हैं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट बेसिकली दो टाइप की होती है, एफ डी आई और एफ पी आई, ठीक है। एफ डी आई क्या होता है, एफ डी आई में हम क्या करते हैं, कि एक कंट्री क्या करती है, दूसरी कंट्री में जाकर पर्टिकुलर एक लैंड लगा देती है, लैंड परचेज कर लेती है और वहाँ पर अपना बिजनेस सेटअप कर लेती है और बिजनेस को रन करती है, जिससे बहुत सारा प्रॉफिट होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, उसे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो रही है, वो किसी के थ्रू नहीं कर रही है और उसका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है वहाँ पर, ठीक है। जो भी प्रॉफिट होगा वो उसी को होगा, ठीक है। तो ये होता है एफडीआई। अब एफपीआई क्या होता है कि वहाँ पर जा, वहाँ पर ना जाकर वहाँ की कुछ कंपनीज की शेयर परचेज कर लेना, ठीक है। शेयर परचेज करके उस शेयर्स के थ्रू जो भी बेनिफिट हो रहा है, डिविडेंड मिल रहा है, वो ले लेना। तो ये होती है हमारी foreign investment through the FDI और एफपीआई। अब एफडीआई को हम डीप में स्टडी करते हैं, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। अब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी एफडीआई, एफडीआई को पहले हम एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। तो एक कंट्री है इंडिया, ठीक है, और एक कंट्री है ऑस्ट्रेलिया। अब जैसे कि 1991 जब हमारा एलपीजी आया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ठीक है, एंड ग्लोबलाइजेशन, तो फिर उस टाइम पे क्या हुआ था कि, आ, कि हमारी कंट्री में जो है बहुत सारी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ गई थी, तो हमें ज़रूरत थी फॉरेन इन्वेस्टमेंट की, तो एफडीआई आया था। अब एफडीआई में क्या होता है कि एक कम एक कंट्री की कंपनीज जैसे ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया इंडिया में कैसे आके इन्वेस्ट करेगी, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया की कुछ कंपनीज यहाँ पर आकर क्या करती हैं, अपनी कुछ कंपनीज क्या करती हैं, यहाँ पर लैंड परचेज करती हैं और अपनी कंपनी की ब्रांचेज ओपन कर लेती हैं, जिससे यहाँ से वो क्या करें, प्रॉफिट अर्न कर सके। और यहाँ पर क्या होगा, वो अगर अपनी कंपनी लगाएंगी तो यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, ठीक है, और यहाँ के रिसोर्स यूज़ करेंगे, ठीक है, यहाँ नई नई टेक्नोलॉजी मिलेगी और यहाँ की करेंसी यहाँ पर आएगी, ठीक है। तो ये सारे क्या हो गए, इसको हम बोलते हैं, इस पूरे प्रोसेस को हम एफडीआई कहते हैं कि एक कंपनी, एक कंट्री दूसरी कंट्री में आके कुछ इन्वेस्टमेंट करती है, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, जैसे वहाँ की लैंड परचेज कर लेना, वहाँ पर आकर अपनी कंपनी खोलना, या फिर वहाँ की किसी कंपनी को वहाँ की कंपनी के सारे शेयर परचेज करके एक्वायर कर लेना, ठीक है, और अपनी ही ऑनरशिप रखना, या फिर दूसरी कंपनी के साथ मर्ज हो जाना, एक कंपनी का दूसरी कंपनी के साथ मर्ज हो जाना, ठीक है, और वहाँ पर जाकर वोटिंग राइट्स उसे मिल जाते हैं, ठीक है, और वहाँ की नॉलेज को एक्वायर करके वहाँ के एम्प्लॉय को एम्प्लॉयमेंट देना, प्लस वहाँ की जितने भी रिसोर्स है उसे यूज़ करना। तो ये होता है हमारा एफडीआई। एफडीआई में बेसिकली ऑनरशिप मिलती है, वोटिंग राइट्स मिलते हैं, ठीक है, और ये डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होती है क्योंकि दूसरी कंट्री में जाकर आप पर्टिकुलर एक लैंड परचेज करते हो या वहाँ पर जाकर मर्जर हो जाती है किसी दूसरी कंपनियों के साथ, या फिर वहाँ पर एक्विजिशन के थ्रू क्या करते हैं हम, इन्वेस्ट करते हैं। तो ये होता है हमारा FDI, foreign direct investment is when a company takes controlling ownership. वहाँ पर क्या करती है, प्रॉपर कंट्रोल कर लेती है वहाँ की ऑनरशिप को, क्योंकि अगर एक लैंड परचेज करिए, कोई ब्रांच ओपन करिए, तो पूरा कंट्रोल किसका है, उस कंट्री का है ना जिसने वहाँ पर इन्वेस्ट किया। Controlling ownership in a business entity in another country with FDI. FDI के थ्रू वो क्या करती हैं, वहाँ उस कंट्री में अपना कंट्रोल कर लेती है ऑनरशिप को।
Foreign companies are directly involve with day to day operation in other country, क्योंकि वहाँ पर क्या कर रहे हैं, वो दूसरी कंट्री में जाकर अपनी ब्रांच ओपन कर रहे हैं या अपनी क-, जो है वहाँ लैंड परचेज करके फैक्ट्री स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो वो क्या कर रहे हैं, वहाँ पर डे टू डे ऑपरेशन जो भी हो रहे हैं उस पर वो ध्यान भी दे रहे हैं और उसके प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने की कोशिश भी कर रहे हैं। This mean they aren't just bringing money with them but also knowledge, skills and technology. तो वहाँ पर वो सिर्फ खाली अपनी क्या कहते हैं मशीनरी नहीं लेकर आ रहे, वहाँ पर नॉलेज जो भी उनकी है, जो भी स्किल्स हैं, जो भी टेक्नोलॉजी है, वो भी वो लेकर आ रहे हैं और उस कन-, उस कंट्री में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा वो प्रॉफिट अर्न कर सकें। Generally, FDI takes place when an investor establish foreign business operation for acquire foreign business assets, including establishing ownership or controlling interest in foreign companies. तो बेसिकली ये यही होता है कि फॉरेन एक कंपनी दूसरी कम-, दूसरी कंट्री में जाकर अपना बिजनेस सेटअप करती है, उसका फुल्ली वहाँ पर कंट्रोल होता है, फुल्ली ऑनरशिप होती है कि वोटिंग राइट्स, राइट्स होते हैं, वो क्या करती है वहाँ पर जो भी उसकी स्किल्स होती है, जो भी नॉलेज होती है, वो दूसरी कंट्री में लेकर जाती है, जो भी टेक्नोलॉजी होती है, और वहाँ पर जाके एक प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करके वहाँ पर सेल करती है, ठीक है। तो ये होता है हमारा F D I, foreign direct investment. अब F D I in India, F D I is an important monetary source for India economic development. अब एफ डी आई क्या है, बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट सोर्स है मॉनेटरी सोर्स, मॉनेटरी फंड का। तो बेसिकली जब, अ, क्या कहते हैं 1991 क्राइसिस था, तो वहाँ पर बहुत सारी हमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत थी। तब एफ डी आई के थ्रू, एफ डी आई के थ्रू क्या करा, बहुत सारे हमने फंड रेज किए कि दूसरी कंट्रीज़ जो है आकर इन्वेस्ट करें हमारी कम-, हमारी कंपनीज में, हमारी इंडियन कं-, अ, इंडियन कंट्री में जितनी भी कंपनीज हैं उनमें इन्वेस्ट करें और क्या हो सके हमें वहाँ की फॉरेन जो है फॉरेन करेंसी मिल सके, ठीक है। तो ये इसलिए हुआ था कि बहुत सारी बाहर की कन-, अ, जो कंट्रियाँ हैं वहाँ की कंपनीज जो है हमारे देश में आके यहाँ पर आकर इन्वेस्ट करें, ठीक है। Economic liberalisation start in India in the wake of 1991 crisis and since then FDI has steadily increased in the country. तो 1991 के उन, अ, क्राइसिस के बाद जो है इंडिया में एलपीजी के थ्रू जब एफडीआई आया तो एफडीआई में देखा गया कि जो बाहर की कंट्रियां हैं अब भारत में आकर भी इन्वेस्ट कर सकती हैं। थोड़े से उन्हें लिबरलाइज कर दिया गया, ये सारी छूट दे दी गई कि आप आके यहाँ पर इन्वेस्ट करो, ठीक है। और उसके थ्रू क्या हुआ, इंडिया में एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हुआ, यहाँ पर टेक्नोलॉजी आई और यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो है जो एम्प्लॉयमेंट बढ़ा, ठीक है, यहाँ रिसोर्स, नई टेक्नोलॉजी, ये सब कुछ इंक्रीज हुआ। तो एफडीआई के थ्रू अब देखा जा रहा है कि अब दिन प्रतिदिन क्या हो रहा है, ये बहुत तेज़ी से बढ़ रही है एफडीआई। बहुत सारी चीज़ों में गवर्नमेंट ने जो है वो छूट दे दी गई है एफडीआई में कि आप आकर यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो in India.
अब FDI के मोड्स क्या है कि किस किस तरीके से वो एंटर कर सकती है, ठीक है। ग्रीन फील्ड कि वहाँ पर जाकर क्या है, आपने पर्टिकुलर लैंड परचेज कर ली, वहाँ पर आपने एक फैक्ट्री इस्टेब्लिश कर दी, ठीक है। एक्विजिशन होता है कि आपने उस कंट्री के पूरे शेयर परचेज कर लिए, उस कंट्री के जो भी कंपनी थी, एक कंपनी के पूरे शेयर परचेज कर लिए कंपनी के, ठीक है। तो ये क्या होता है, इसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, फॉरेन कंट्री में एंटर कर सकते हो, ठीक है। अगर एक कंपनी है, एग्जाम्पल के लिए मैंने ले लिया इंडिया, दूसरी जो कंट्री है हमारी ऑस्ट्रेलिया है। अब अगर इंडिया, इंडियन कंपनी कोई जाकर ऑस्ट्रेलिया में अपना जो है बिजनेस सेटअप करना चाहती है या फिर वहाँ पर एंटर करना चाहती है, तो या तो वो यहाँ पर जाकर एक लैंड परचेज कर ले और अपनी फैक्ट्री जो है स्टार्ट कर ले, या फिर वहाँ की किसी कंपनी के सारे शेयर परचेज करके वहाँ पर एक्वायर करके वहाँ बिजनेस स्टार्ट कर दे FDI के थ्रू, ठीक है। प्लस जो थर्ड है कि वहाँ पर जाके किसी कंपनी के साथ जो है मर्ज हो जाए, ठीक है, और दोनों ज्वाइंट वेंचर के थ्रू अपना बिजनेस स्टार्ट करें, ठीक है। तो ये क्या होता है, होली ऑन सब्सिडरी, या तो सब्सिडरी बन जाए या पूरी के पूरे उसे होली ऑन कर ले, या ज्वाइंट वेंचर के थ्रू, या स्ट्रेटेजी अलायंसेस जिसमें हमारे कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट होते हैं, कुछ कॉन्ट्रेक्चुअल एग्रीमेंट के थ्रू या शेयर होल्डिंग के थ्रू कुछ शेयर परचेज कर लिए, ठीक है। कॉन्ट्रेक्चुअल में हमारी फ्रेंचाइजी, लाइसेंसिंग, एक्सपोर्टिंग, ये सारी मोड्स आते हैं कि इसके थ्रू क्या करती है एक कंट्री में जो कंपनीज होती हैं वो दूसरी कंट्रीज में कैसे FDI के थ्रू जो है इन्वेस्ट कर सकती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकती हैं। FDI के थ्रू उस कंपनी को भी बेनिफिट होता है, प्लस दूसरी कंट्री में जो है उस कंपनी को भी बेनिफिट होता है, क्योंकि वहाँ पर क्या होती है, नई नई टेक्नोलॉजी जाती है, नई नई स्किल्स जाती हैं, वो नई नई टेक्नोलॉजी, नई नई रिसोर्सेज को यूज़ करके एक अच्छे प्रोडक्ट को बनाते हैं और वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट वहाँ पर अवेलेबल होते हैं विद द चीपर रेट, ठीक है। तो ये ये सारे हमारे मोड्स थे। रूट्स ऑफ FDI. अब जब हम बात करते हैं FDI की, तो FDI क्या होता है, एक कंट्री की कंपनी दूसरी कंट्री में क्या करती है, इन्वेस्ट करती है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं FDI। FDI में बेसिकली बात करते हैं हम कि वहाँ पर जाकर लैंड परचेज कर लेना, ठीक है, या वो वहाँ की कंपनी को जो है अक्वायर कर लेना, या जॉइंट वेंचर के थ्रू वहाँ पर बिजनेस स्टैब्लिश कर लेना। तो ये होती है FDI, जहाँ पर जो है वोटिंग राइट होते हैं और हमारा प्रॉपर कंट्रोल होता है। तो अब ये किस तरीके से हो सकता है, दो तरीके से हो सक-, दो तरीके से हो सकता है। पहला है ऑटोमेटिक रूट, दूसरा है गवर्नमेंट अप्रूव्ड रूट। अब ऑटोमेटिक रूट क्या होता है और गवर्नमेंट अप्रूव्ड रूट क्या होता है, तो ऑटोमेटिक रूट जो है उसमें गवर्नमेंट की परमिशन की ज़रूरत नहीं है, तो गवर्नमेंट ने कुछ जो है ये तरीका निकाला है कि एफडीआई में अगर हर चीज़ में हम परमिशन रख देंगे तो जो दूसरी कंट्री है वहाँ की कंपनियाँ क्या है जब इंडिया में आएंगी तो जब इन्वेस्ट करना चाहेंगी तो वो सोचेंगी इतनी सारी जो है डॉक्यूमेंटेशन है, इतने सारे जो है रेस्ट्रिक्शन है, तो वो क्यों यहाँ पर इन्वेस्ट करेंगी। तो कुछ चीज़ों में जिनमें है ऑटोमेटिक कर दिया कि आप आओ और यहाँ पर इन्वेस्ट कर लो, ठीक है। तो ये है ऑटोमेटिक, जहाँ पर आपको डॉक्यूमेंटेशन की इतनी ज़्यादा और इतनी सारी रेस्ट्रिक्शन नहीं होती, आप आकर यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो। और गवर्नमेंट अप्रूवल रूट होता है जहाँ पर बहुत सारी रेस्ट्रिक्शन, बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन होते हैं और आपको वो सारे जब आपके कंप्लीट हो जाएंगे, जब गवर्नमेंट अप्रूव करेगी तभी आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है, थ्रू दी एफडीआई। तो ऑटोमेटिक रूट देखते हैं। Under the this route investment into different sector are less less restricted. तो मैंने अभी आपको यही बताया कि यहाँ पर क्या है, लेस रेस्ट्रिक्टेड है, यहाँ पर इतनी सारी रेस्ट्रिक्शन नहीं होती। अगर किसी कंट्री की किसी कंपनी को इन्वेस्ट करना है, जैसे ऑस्ट्रेलिया की किसी कंपनी को इन्वेस्ट करना है इंडिया में, तो वो इजीली इन्वेस्ट कर सकते हैं ऑटोमेटिक रूट के थ्रू, जिसमें गवर्नमेंट ने अलाउड कर रखा है ऑटोमेटिक रूट में, ठीक है। Foreign direct investment norms and regulations are more liberalised, hence the overseas investor are और the Indian company does not require a prior prior approval from the RBI और government of India for the investment into the country. तो यहाँ पर प्री प्रियर अप्रूवल की ज़रूरत नहीं होती, आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और गवर्नमेंट अप्रूवल रूट, यहाँ पर गवर्नमेंट की अप्रूवल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, आप बिना गवर्नमेंट के यहाँ पर जो है इन्वेस्ट नहीं कर सकते। The approval route is a little restricted. The foreign investor और the Indian company has to take a prior approval from the Reserve Bank of India RBI और government of India before making investment. तो यहाँ पर गवर्नमेंट अप्रूवल लिखा है तो इससे समझ ही आ रहा है कि गवर्नमेंट की पहले अप्रूवल की ज़रूरत है, उसके बाद ही आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, एफडीआई के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर आपको इन्वेस्टमेंट करनी है तो पहले गवर्नमेंट की अप्रूवल की आपको ज़रूरत होगी और ऑटोमेटिक रूट में हमें गवर्नमेंट की ज़रूरत नहीं होती। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ऑफ एफडीआई। अब एफडीआई तो देखो आपको समझ ही आ गया होगा अब तक कि एफडीआई क्या है। एक कंट्री दूसरी कंट्री में जाकर क्या करती है, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करती है, वहां पर जाकर लैंड परचेज करती है या फिर दूसरी कंपनी के पूरे शेयर कर परचेज करके वहां पर एक्वायर करती है, या दो कंट्री दो कंपनीज आपस में मिलकर मर्जर होकर वहां पर बिजनेस सेटअप करती है। तो यहाँ पर क्या होता है, उनके पास वोटिंग राइट्स होते हैं, प्लस पूरा कंट्रोल होता है एफडीआई में। तो ये होता है हमारा एफडीआई। अब इसके क्या क्या इंपॉर्टेंस हैं, तो ईजी इंटरनेशनल ट्रेड। अब ये क्या करती है, ट्रेड को जो है ईजी करती है कि आप इजीली ट्रेड कर सकते हो। अब एक कंट्री की कुछ कंपनीज, एक कंपनी जो है दूसरी कंट्री की कंपनी में जाके इन्वेस्ट करती है। सपोज ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का ही हम एग्जांपल लेते हैं।
अब यहाँ की एक कंपनी दूसरी कम यहाँ पर आकर एक अपनी ब्रांच ओपन कर लेती है इंडिया में, ठीक है, और बिजनेस रन करती है। तो इंडिया को क्या बेनिफिट होगा, यहाँ पर आकर उनकी नई टेक्नोलॉजी रिसोर्सेज मिलेंगे, ठीक है, नई नई स्किल्स सीखेंगे यहाँ के, ठीक है, तो ये सारा क्या होगा, बेनिफिट होगा और इंडिया को क्या है, फॉरेन करेंसी मिल जाएगी। और इनको क्या बेनिफिट होगा, इनके प्रोडक्ट जो है ज़्यादा से ज़्यादा सेल होंगे और इन्हें प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा होगा। तो ये क्या करती है, एक ईजी इंटरनेशनल ट्रेड को बढ़ावा देती है। It help to smooth working of international trade as a country has its own import tariff. This this make trade difficult, but this but with the help of FDI it becomes more easy. अब जैसे क्या होता है, इम्पोर्ट्स जो गवर्नमेंट लगाती है इम्पोर्ट टैरिफ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्ट ना कर सको, ठीक है, तो अब इस सारे रेस्ट्रिक्शन के बावजूद जब एफडीआई आया तो एफडीआई ने क्या कर दिया, इंटरनेशनल ट्रेड को बहुत ईजी कर दिया, क्योंकि वहाँ पर जो उनके जो टैरिफ्स थे उसकी वजह से बिजनेस जो है वो आगे नहीं हो पा रहा था, ट्रेड्स नहीं हो पा रहे थे। तो एफडीआई के थ्रू यहाँ पर क्या हो गया, ट्रेड ईजी हो गया कि आप आओ और यहाँ पर एफडीआई के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सको। Employment and economic boost, it create new job as investor build new companies in the target country and create new opportunity which increase income and buying power of people and finally economic boost prevails. तो देखो यहाँ पर वही बात है कि एक जब मैंने यहाँ पर एग्जांपल लिया था ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का, तो अगर ऑस्ट्रेलिया की कंट्री की कंपनी क्या कर रही है, यहाँ पर आके इंडिया में इन्वेस्ट कर रही है, तो यहाँ पर क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा, नई नई जॉब्स आएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज ही नहीं होगा, प्लस यहाँ यहाँ पर क्या हो रहा है, फॉरेन करेंसी आ रही है, यहाँ पर डेवलपमेंट हो रहा है, स्किल्स बढ़ रही हैं लोगों की, तो क्या हो रही है, हमारी इकोनॉमिक लेवल भी इंक्रीज हो रहा है एक कंट्री का। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है एफडीआई का पार्ट है। Development of human capital resource. Human capital is a competence and knowledge of this able to perform labor. A country with FDI can benefit greatly by developing its human resource while maintaining ownership. तो देखो जो आ, सबसे बड़ी जो है जो है हमारे लिए बेनिफिट क्या करती है कि अगर एक एक कंपनी में जो ह्यूमन रिसोर्स है उनकी बहुत अच्छी स्किल्स है, तो उस कंट्री को क्या, उस कंपनी को क्या है, सबसे ज़्यादा बेनिफिट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जब एक कंट्री की कंपनी यहाँ पर आके दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट करती है तो वहाँ क्या करती है, जो एम्प्लॉयज़ है उनको ट्रेन करती है, उनको स्किल्स प्रोवाइड करती है, ठीक है, ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है। तो वहाँ पर क्या हुआ, एम्प्लॉय के जो है डेवलप होता है और वो क्या करता है, बेनिफिट होता है उन्हें सबसे ज़्यादा। तो develop of human resource capital, तो यहाँ पर जो है ह्यूमंस को जो है बेनिफिट होगा, उनको नई नई टेक्नोलॉजी सीखने को मिलेगी, नई नई ट्रेनिंग्स मिलेगी, स्किल्स डेवलप होंगी, ठीक है। तो एफडीआई के थ्रू ये भी हमारा बेनिफिट है। और और क्या करते हैं, अगर आप दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट करते हैं और वहाँ की जो लेबर है उसमें बहुत अच्छी स्किल्स है, ठीक है, जो हमारी कंट्री में अवेलेबल नहीं है, तो वो क्या कर सकते हैं, वहाँ की जो लेबर की जो स्किल्स है उसे हम यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, जैसे जो है इंडिया में बहुत ही अच्छी स्किल्स है लोगों के पास, तो उस स्किल्स को यूज़ करने के लिए ऑस्ट्रेलिया क्या करती है, यहाँ पर इन्वेस्ट करती है। ठीक है, resource transfer, it allow resource transfer and other exchange of knowledge where various country are given access to new technology and skills. अब क्या होती है कि अगर एक कंट्री दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट कर रही है तो वो क्या कर रही है, अपने रिसोर्स भी वहाँ से, यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र कर रही है, दूसरी कंट्री में ट्रांसफ़र कर रही है। तो क्या हो रहा है, जब रिसोर्स ट्रांसफ़र कर रही है तो वो अपनी नॉलेज ट्रांसफ़र कर रही है, स्किल्स ट्रांसफ़र कर रही है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर रही है। तो दूसरी कंट्री में क्या हुआ, एक तो इकोनॉमिकली बेनिफिट हो रहा है, एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट हो रहा है, प्लस रिसोर्स भी उन्हें जो है नए नए मिल रहे हैं। ठीक है, तो ये एफडीआई का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। Increase productivity, the facilitate of and equipment provide the foreign investment can increase a workforce for productivity in the target country. वहाँ की क्या होगी वर्कफोर्स, जो एम्प्लॉयज़ हैं वहाँ की क्या है, वो, वो एम्प्लॉय को जो स्किल्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जो ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, जो इक्विपमेंट सिखाए जा रहे हैं उन्हें, जो फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं, उसके थ्रू क्या होगी, उनकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा वो क्या करेंगे, अपने प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर कर पाएँगे और ज़्यादा से ज़्यादा सेल कर पाएँगे। नेक्स्ट अब हम यहाँ पर देखते हैं टाइप्स ऑफ एफडीआई। एफडीआई के टाइप्स क्या हैं? तो एफडीआई तो आपको क्लियर हो गया कि एफडीआई क्या है, एक कंट्री दूसरी कंट्री में इन्वेस्टमेंट करती है थ्रू दी डायरेक्ट, जिसमें वो लैंड परचेज करती है या डायरेक्ट एक्विजिस करती है। एक्विजिस मतलब आपके सारे शेयर को परचेज कर लेना या दो ज्वाइंट के थ्रू, ठीक है, जहाँ पर उनको वोटिंग राइट मिलता है, प्रॉपर कंट्रोल होता है, दैट इज एफडीआई। अब एफडीआई में जो हमारे यहाँ टाइप्स, कि किस टाइप की हमारी एफडीआई होती है, तो फर्स्ट यहाँ पर है on the basis of direction of investment, कि डायरेक्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट, डायरेक्शन में किस तरीके से इन्वेस्ट करती है। तो एक होती है इनवर्ड और दूसरी होती है आउटवर्ड। अब इनवर्ड का मतलब ये आपको समझ रहा है, समझ आ रहा होगा कि आना, किसी चीज़ का आना। तो invest foreign company in India, अगर कोई कंट्री जो है वो डायरेक्ट इन्वेस्ट कर रही है इन इंडिया, तो क्या हो रहा है वहाँ पर, वहाँ से जो है कैश या जो भी, अ, इन्वेस्टमेंट है वो इंडिया में आ रही है, तो that is inward F, F D I. अब अगर यहाँ से इंडिया जो है दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट कर रही है तो ये हो गया हमारा आउटवर्ड एफडीआई, जहाँ पर क्या हो रहा है, एक कंट्री दूसरी कंट्री में, फॉरेन कंट्री में इन्वेस्ट कर रही है, तो Indian company invest foreign country, तो ये हो गया हमारा outward FDI. On the basis of type of activities, activities के थ्रू हम कैसे एफडीआई में इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक होता है हॉरिजॉन्टल एफडीआई। अब हॉरिजॉन्टल में क्या होता है, एक कंट्री जो इंडिया है उसकी कंपनी जो है यहाँ पर जो मैन्युफैक्चर कर रही थी वही सेम प्रोडक्ट दूसरी कंट्री ऑस्ट्रेलिया में भी मैन्युफैक्चर कर रही है। तो ये हो गया हॉरिजॉन्टल, जहाँ पर सेम बिजनेस सेम प्रोडक्ट। अब सपोज वही यहाँ पर भी मोबाइल बनाती थी, यहाँ पर भी मोबाइल ही मैन्युफैक्चर कर रही है, तो दोनों जगह क्या हो रहा है, सेम बिजनेस हो रहा है और सेम प्रोडक्ट ही प्रोडक्ट, अ, जो है मैन्युफैक्चर हो रहा है, तो दैट इज हॉरिजॉन्टल एफडीआई। अब वर्टिकल एफडीआई क्या होता है? अ, वर्टिकल एफडीआई में थोड़ा डिफरेंट होता है, ठीक है, कि वहाँ पर क्या है, रॉ मटेरियल या मार्केटिंग के लिए हम वहाँ पर बिजनेस करते हैं। तो एक होता है बैकवर्ड, दूसरा होता है फॉरवर्ड। अब बैकवर्ड क्या होता है कि यहाँ पर सपोज वो मोबाइल बनाती थी इंडिया में, वहाँ पर क्या है कि उसकी चार्जिंग या रॉ मटेरियल जो उसके अंदर यूज़ होता है उसके लिए उसने यहाँ पर फैक्ट्री डाल दी दूसरी कंट्री में, तो रॉ मटेरियल के पर्टिकुलर यहाँ पर डाला, तो that's called backward vertical FDI. Input in firm domestic production raw material, जिसको इस इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए, मोबाइल बनाने के लिए जो उसे रॉ मटेरियल की ज़रूरत थी वो उसने वहाँ पर जाके फैक्ट्री जो है स्टैब्लिश कर दी और वहाँ से रॉ मटेरियल बनाने लगे। अब फॉरवर्ड एफडीआई क्या होता है, फॉरवर्ड वर्टिकल एफडीआई, इसमें क्या करते हैं, अब मोबाइल तो यहाँ बन रहा है इंडिया में, प्रॉपर मोबाइल कंप्लीट बन रहा है, आउटपुट बन रहा है, लेकिन उसकी वो मार्केटिंग क्या कर रही है, वो दूसरी कंट्री में कर रही है कि वहाँ पर सेल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, यहाँ पर मोबाइल बन गया है, अब दूसरी कंट्री ऑस्ट्रेलिया में उसको सेल कर रही है, डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, उसकी मार्केटिंग कर रही है, तो that's called forward vertical FDI, ठीक है। नेक्स्ट है कॉन्ग्लोमरेट। अब इसमें क्या होता है, बेसिकली क्या करती है, ये अनरिलेट होता है, मतलब इंडिया में जो प्रोडक्ट बन रहा है और ऑस्ट्रेलिया में जो प्रोडक्ट बन रहा है बिल्कुल ही अलग है। सपोज यहाँ मोबाइल बन रहा है, ठीक है, और यहाँ पर जो है फूड की कोई आपने जो है फैक्ट्री डाल ली, लाइक बर्गर वगैरह कुछ बनाने लगे, तो ये बिल्कुल ही अलग है, अनरिलेटेड है। यहाँ पर बिल्कुल एक आप नया प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है। तो ये होती है हमारी टाइप ऑफ एक्टिविटीज़ एफडीआई के अंदर। नेक्स्ट हम देखते हैं part on the basis of investment objective. Investment objective हमारे क्या क्या है एफडीआई के अंदर। नेचुरल रिसोर्स सीकिंग एफडीआई, तो क्या करते हैं, एक कंट्री दूसरी कंट्री में इसलिए इन्वेस्ट करती है क्योंकि वहाँ के नेचुरल रिसोर्स जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं एक प्रोडक्ट की ग्रोथ के लिए। तो क्या करते हैं, वहाँ के जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको यूज़ करती है, उनको एक्सप्लॉइट करती है। Accessing and exploiting natural resources, तो वहाँ के नेचुरल रिसोर्सेज को यूज़ करने के लिए वहाँ पर वो इन्वेस्ट करते हैं। मार्केटिंग सीकिंग एफडीआई, वहाँ की जो मार्केटिंग, मार्केटिंग स्किल्स है वो बहुत अच्छी है, तो सर्विंग डोमेस्टिक और रीजनल मार्केटिंग, ठीक है, कि वहाँ पर किस तरीके से जो सर्विसेज दे रहे हैं हम, बैंकिंग सर्विसेज अच्छे हैं, वहाँ पे आईटी सेक्टर अच्छा है, तो जो सेक्टर अच्छा है वहाँ की जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी है उसको यूज़ करने के लिए एफडीआई को यूज़ करना। Efficiency seeking FDI that come in into country seeking to benefit from factor that enable it competence market international marketing. तो अगर एक कंट्री में एक प्रोडक्ट को बनाने की एफिशिएंसी अच्छी है, वहाँ के रिसोर्सेज अच्छे हैं, ठीक है, तो क्या होगा, वो इसलिए यहाँ पर एफडीआई के थ्रू इन्वेस्ट कर सकती है कि वहाँ की एफिशिएंसी को प्रॉपर यूटिलाइज किया जा सके, प्रॉपर यूज़ किया जा सके।
Strategy asset seeking investment, अब वहाँ पर क्या हो, जो एसेट्स हैं उनका यूज़ किया जा सके, प्रॉपर यूटिलाइज किया जा सके थ्रू दी एफडीआई की एक कंट्री दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट करती है। Motivated by investor interest in acquiring strategy assets, जैसे मैंने आपको बताया था एक्वायरिंग एफडीआई में क्या होता है कि एक कंट्री दूसरी कंट्री के सारे शेयर परचेज कर लेती है और वो कंपनी क्या करती है, दूसरी कंपनी में एक्विजिशन करके उस कंपनी के जो सारे राइट्स है वो अपने हाथ में ले लेती है, ठीक है, और पूरी कंट्रोलिंग उसके हाथ में होती है, तो दैट इज एक्विजिशन। तो यहाँ पर क्या करते हैं, मोटिवेट करना, एक्वायर करना, स्ट्रेटेजी जो भी है, ठीक है, इसके थ्रू क्या करना, वहाँ के जितने भी एसेट्स हैं उनका प्रॉपर यूटिलाइज करना, brand, human capital, distribution, networking, ये सब कुछ इसके अंदर, अ, इंक्लूड होता है। On the basis of sector, sector के बेसिस पे इंडस्ट्री और मैन्युफैक्चरिंग। अब जैसे मैंने अब आपको बताया था आईटी सेक्टर हो गया, ठीक है, वहाँ पर अगर जो है मुझे सॉफ्टवेयर वगैरह बनाना है तो पर्टिकुलर मेरा जो टारगेट होगा वो वहीं होगी, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, ठीक है। सर्विसेज सेक्टर लाइक बैंकिंग वगैरह, तो उसके बेसिस पे मुझे यहाँ पर इन्वेस्ट करना है एफडीआई, या एग्रीकल्चर और प्राइमरी सेक्टर एफडीआई, उसके थ्रू यहाँ पर इन्वेस्ट करना कि एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है तो जो है इंडिया इज बेस्ट, तो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के लिए तो यहाँ पर इन्वेस्ट करना। On the basis of entry mode कि किस तरीके से एंट्री कर सकते हैं। ग्रीनफील्ड इन्वेस्टमेंट जिसमें हम क्या करते हैं, न्यू प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है, और जो अकेला प्रोडक्ट होता है और पर्टिकुलर, जैसे कि इंडिया में आपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट बना लिया या फिर लैंड से रिलेटेड जो प्रोडक्ट होते हैं वो ग्रीनफील्ड, ग्रीनफील्ड इन्वेस्टमेंट कहलाती हैं। तो आपने वहाँ पर जाकर अपना एक नया बिजनेस स्टार्ट कर दिया, एक नई फैक्ट्री लगा लिया, नया बिजनेस स्टार्ट कर लिया, ठीक है। मर्जर एंड एक्विजिशन में क्या होता है कि आपने एक एक कंट्री ने दूसरी कंट्री, एक कंट्री ने दूसरी कंट्री की किसी कंपनी में क्या करा, दो कंपनियों ने मर्ज कर लिया कि आप ये रॉ मटेरियल बनाएंगे, हम फिनिशिंग गुड करके एक प्रोडक्ट को जो है सेल करेंगे, तो दैट इज़ मर्जर, ठीक है। और एक्विजिशन होता है कि एक कंट्री जो है दूसरी कंट्री की कंपनी के क्या करती है, सारे शेयर को परचेज कर लेती है और एक्वायर कर लेती है उसके सारे राइट्स को, ठीक है, दैट इज़ एक्विजिशन। तो ये क्या कर सकती है, इस तरीके से वो एंट्री कर सकती है थ्रू दी एफडीआई। नेक्स्ट है हमारे यहाँ पर एडवांटेज ऑफ एफडीआई। अब क्या क्या एडवांटेजेस हैं हमारे एफडीआई के। तो एफडीआई तो होता है हमारा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की किस तरीके से हम वहाँ पर जो हमारे वोटिंग्स राइट हैं एफडीआई के थ्रू, हमारी पूरी कंट्रोल होती है जहाँ पर हम लैंड को परचेज करते हैं, ठीक है, या वहाँ पे जाके सारे शेयर्स को परचेज कर लेते हैं, या मर्जर के थ्रू हम वहाँ पर इन्वेस्ट करते हैं। अब उनके क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या एडवांटेज हैं। Increase employment and economic growth. तो देखो यहाँ पर जो एक कंट्री है इंडिया और दूसरी कंट्री है ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया। तो अब क्या करती है, इंड-, इंडिया ने जो है एफडीआई अलाउ कर दिया, तो ऑस्ट्रेलिया क्या करती है, यहाँ पर आकर एक अपनी कंपनी स्टैब्लिश करती है, एक ब्रांच स्टैब्लिश करती है, एक फैक्ट्री लगाते हैं, ठीक है। अब वो फैक्ट्री इंडिया में लगा रही है तो इंडिया में क्या बेनिफिट होगा, यहाँ की एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगी, ठीक है, एम्प्लॉय इंक्रीज होंगे, एम्प्लॉय क्या करेंगे, वहाँ की स्किल सीखेंगे, वहाँ की टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे, वहाँ के रिसोर्सेज यूज़ करेंगे, ठीक है। और ऑस्ट्रेलिया क्या करेगा, वहाँ की फॉरेन करेंसी को यहाँ पर आकर इंडिया में इन्वेस्ट करेगा, तो इंडिया को क्या मिलेगा, फॉरेन करेंसी मिलेगी, ठीक है। वहाँ के रिस-, यहाँ के इंडिया रिसोर्स यूज़ होंगे, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा, तो क्या होगा, हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, ठीक है। तो यही लिखा है यहाँ पर, creation of jobs is the most obvious advantage of FDI. It is also one of the most important reason why a nation is, uh, especially a developing one look looks, uh, looks to attract FDI, uh, uh, increase FDI boost the manufacturing as well as the services sector. तो इसीलिए हम क्या कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा, अ, जो है एफडीआई को अलाउ कर रहे हैं कि एक कंट्री दूसरी कंट्री में आके ज़्यादा से ज़्यादा एफडीआई करे और उसको क्या हो, ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ जो है मिले उस कंट्री को, और वो ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपिंग से डेवलप की ओर बढ़े। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, अब जैसे कि मैंने अभी आपको एग्जांपल के थ्रू बताया था कि एक कंट्री दूसरी कंट्री में आके इन्वेस्टमेंट कर रही है, तो वहाँ पर जब उन्होंने कंपनी लगाई, एक फैक्ट्री इस्टेब्लिश की, तो वो क्या कर रही हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्हें ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, उन्हें एक्सपीरियंस दे रहे हैं, नई नई टेक्नोलॉजी सिखा रहे हैं, जिससे कि उनकी क्या हो रही है, वो डेवलप हो रहे हैं, जो एम्प्लॉयमेंट है वो डेवलप हो रहे हैं, ठीक है। तो यही है हमारा human resource development. Human capital refer to the knowledge and competency of the workforce. Skills gained and enhanced through training or experience boost the education and human capital quotient of the country. तो यहाँ पर क्या है, वो एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, स्किल्स प्रोवाइड कर रहे हैं कि वो अच्छे से अच्छे सीखे और एक प्रोडक्ट ज़्यादा से ज़्यादा बनाए। तो क्या हो रहा है, जो यहाँ की ह्यूमन रिसोर्स है वो डेवलप हो रही है और वो उनके अंदर स्किल्स आ रही है, ठीक है। तो ये भी एक एडवांटेज है हमारे एफडीआई का कि यहाँ की जो है, अ, जैसे बैकवर्ड एरिया है वहाँ पर ज़्यादा नॉलेज नहीं है तो नॉलेज इंक्रीज होती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा development of backward area. This is the, uh, this is one of the most crucial benefit of the FDI for a developing country. FDI enable the transformation of backward areas in a country into industrial center. This is turn provide a boost to the social economic of the area. अब बेसिकली एफडीआई क्या करती है, एफडीआई में जो है हम थोड़ी सी ज़्यादा छूट देते हैं बैकवर्ड एरिया में जब वो इन्वेस्ट करती है। तो बैकवर्ड एरिया में अगर इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो वहाँ एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा, ठीक है, वहाँ की ग्रोथ होगी, लोग वहाँ पर आके प्रोडक्ट को परचेज करेंगे, तो वो एरिया क्या होगा, वो उस एरिया का बेनिफिट होगा, उस एरिया, वो एरिया ग्रोथ होगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा जो है एडवांटेज है एफडीआई के थ्रू एक बैकवर्ड एरिया को क्या करना, उसको ग्रोथ करना उस एरिया की।
ठीक है, जिससे कि क्या होगा, वो एरिया में ग्रोथ होगा, वहाँ एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगा, वहाँ की जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको नई स्किल्स आएँगी, उनको ट्रेनिंग्स मिलेंगी, नई टेक्नोलॉजी यूज़ करना सीखेंगे, उनका एजुकेशन लेवल इंक्रीज होगा, जिससे उस पूरे एरिया का क्या है, डेवलपमेंट होगा। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर provision of finance and technology. अब क्योंकि एक कंट्री दूसरी कंट्री में इन्वेस्टमेंट कर रही है थ्रू दी एफडीआई, तो वो क्या करेगी, फाइनेंस भी लेकर आती है, ठीक है, नई नई टेक्नोलॉजी लेकर आती है और काफ़ी सारी प्रैक्टिसेस जो, जो उनका एक्सपीरियंस है उसे भी वो यहाँ पर यूज़ करती है। तो provision of finance and technology, business get access to latest financing tools, technology and operational practices from across the world. तो क्या करती है, दूसरी एक कंट्री से दूसरी कंट्री में वो इन्वेस्ट करते हैं, वहाँ की टेक्नोलॉजी सीखते हैं, वहाँ के एम्प्लॉयमेंट को स्किल्स प्रोवाइड करते हैं, नई नई टेक्नोलॉजी सीखते हैं। तो ये एक जो है मेजर बेनिफिट है एफडीआई का। Increase in export, not all goods product through FDI are meant the domestic consumption, many of these product have global market. तो जब जो है एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो ये सारे प्रोडक्ट के की बात नहीं करता, ये बात करता है कि पहले डोमेस्टिक कंजम्पशन कंप्लीट होती है, उसके बाद ही वो क्या करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जो हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो इंक्रीज होती है, उसके बाद हम एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट को भी जो है इंक्रीज कर सकते हैं। एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी, अब क्योंकि एक कंट्री दूसरी कंट्री में जाके एफडीआई के थ्रू इन्वेस्ट कर रही है तो वहाँ की क्या कर रही है, वो फॉरेन करेंसी भी इन्वेस्ट कर रही है, तो दूसरी कंट्री में क्या हो रहा है, फॉरेन रिजर्व भी जो है इंक्रीज हो रहा है। This help the country central bank maintain a comfortable reserve of foreign exchange, this is a turn ensure stable exchange rate. तो ये क्या कर रही है, अब हम बाद में अगर हम कोई ट्रेड करते हैं तो उसके लिए ईजी होता है एक्सचेंज रेट, जो भी हमारे, अब हमारे पास क्योंकि बहुत सारी फॉरेन करेंसी है तो हम इजीली ट्रेड कर सकते हैं, या इजीली हमें कुछ इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो इजीली हम कर सकते हैं, क्योंकि एफडीआई के थ्रू हमारे पास जो है करेंसी अवेलेबल है। Stimulation of economic development, stimulation का मतलब होता है प्रोत्साहन करना इकोनॉमिक डेवलपमेंट को, क्योंकि एक कंट्री जो है दूसरी कंट्री में एफडीआई के थ्रू क्या कर रही है, इन्वेस्टमेंट कर रही है, तो क्या हो रहा है, वहाँ पर नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, नई नई रिसोर्सेज आ रहे हैं, नई नई स्किल्स डेवलप हो रही है, ठीक है। प्लस वो क्या कर रहे हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं उनका जो है एम्प्लॉय जो है अर्निंग कर रहे हैं, उनकी सैलरी, तो इस वजह से क्या हो रही है, हमारी जो है इकोनॉमिक भी जो है डेवलप हो रही है, क्योंकि जो एम्प्लॉयज़ हैं अनएम्प्लॉयमेंट थी तो उनको क्या हो गया, एम्प्लॉयमेंट मिल गया, अब उनके पास भी कुछ जो है अमाउंट है, वो क्या कर सकते हैं, हमारी कंट्री में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो FDI is a source of external capital and higher revenue For a country. When factories are constructed at least some local labour, material and equipment are utilize. तो अगर एक कंट्री क्या करे, दूसरी कंट्री में जाकर एक फैक्ट्री इस्टेब्लिश कर रही है तो क्या होगा, वहाँ पर हायर रेवेन्यू जो है जनरेट इंक्रीज होगा, क्योंकि वो यहाँ की क्या करेगी, लेबर को यूज़ करेगी, ठीक है, लेबर यूज़ करेगी तो जो भी जो लेबर को जो अमाउंट देगी वो अल्टीमेटली उस कंट्री में ही कंट्रीब्यूट होगा, ठीक है, वहाँ के जो रिसोर्सेज यूज़ करना, वहाँ कंस्ट्रक्शन करना, तो इससे क्या होगा, रेवेन्यू जनरेट होता है और उन सबको इक्विपमेंट आर यूटिलाइज, तो ये सब कुछ क्या होगा, उस एक कंट्री के लिए बेनिफिट होगा। There this factory will also create additional tax revenue for the government. अब ये क्योंकि वो जो फैक्ट्री इस्टेब्लिश हुई है तो अब ये क्या करेगी, एडिशनल क्या दे रही है, क्योंकि जो भी ये रेवेन्यू अर्न करेगी, जो भी प्रॉफिट अर्न करेगी उसका टैक्स भी गवर्नमेंट को पे करेगी। तो इस तरीके से भी क्या हो सकती है, गवर्नमेंट के पास जो है अर्निंग ज़्यादा से ज़्यादा होगी, क्योंकि टैक्स में भी ले रही है वो, प्लस वो जो यहाँ की जो भी रिसोर्स यूज़ कर रहे हैं उसके लिए भी वो अमाउंट ले रही है, और इकोनॉमिक जो है हमारी वो ग्रोथ हो रही है, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो रही है, स्किल्स इंक्रीज हो रही है, टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, तो इससे क्या हो रहा है, हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो रही है through the F D I. Improve capital flow. Inflow of capital is particularly beneficial for countries with limited domestic resource as well as for nation with restrict opportunity to raise fund in global capital market. अब ये क्या हो रहा है, जैसे बहुत सारी रेस्ट्रिक्शन है जिसके थ्रू हम क्या कर सकते थे, हम बहुत सारा जो फंड है रेज नहीं कर सकते थे, but through the F D I we can improve capital flow, कि अब हम ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो फंड को रेज कर सकते हैं और बहुत सारा फंड हमारे कंट्री में आ सकता है और उसको यूटिलाइज करके इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सकते हैं। क्रिएशन ऑफ कॉम्पिटेटिव मार्केट, अब ये क्या करती है, क्योंकि एफ डी आई जो है अब जो है दूसरी कंट्री से दूसरी कंट्री में आ रही है, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आ रही है, तो अब जो उनकी टेक्नोलॉजी है, जो स्किल्स है, अब जो वो लेकर आ रहे हैं, तो ऑब्वियस है कि वो हमारी जो जो कंट्री है, जो उसके वहाँ के लोकल जो मार्केटर हैं, वो क्या करेगी, उन्हें कंपटीशन देगी। तो अब क्या होगा, जब कंपटीशन मिलेगा तो हम क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें अच्छी बनाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर भी क्या होगा, वो चीज़ों को देखेंगे और उसके अकॉर्डिंग क्या करेंगे, अच्छे से वहाँ पर काम करेंगे। By facilitating the entry of foreign organization into domestic marketplace, FDI helps create a competitive environment as well as a break domestic monopolistic. अब ये मोनोपोलिस्टिक को भी ब्रेक करती है, क्योंकि अब एक कंट्री जब आ रही है तो वो कुछ ना कुछ उसका जो है दूसरा प्रोडक्ट बना ही लेते हैं, ठीक है, कि ऐसे ये प्रोडक्ट है, इसके बिहाफ पे हम दूसरा प्रोडक्ट बना सकते हैं, या उस टेक्नोलॉजी जैसे ही टेक्नोलॉजी यूज़ करें उससे हम अप-, अपने प्रोडक्ट को क्या करें, अपग्रेड करें और अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट को बनाएं।
A healthy competitive environment pushes firm to be continuously enhance their processes and product offering. तो ये क्या करती है, एक हेल्थी कंपटीशन बनाती है कि एक कंट्री में जहाँ पर जो है एफडीआई इन्वेस्ट कर रही है तो वहाँ की जो लोकल मार्केट है वो क्या करती है, वो प्रोडक्ट को अच्छे से अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं जिससे कि उनके प्रोडक्ट भी हैं जो सेल हो, ठीक है। तो एक ये हेल्थी कंपटीशन को जनरेट करती है। नेक्स्ट, अब हमारे एडवांटेजेस थे तो डिसएडवांटेजेस भी होंगे, क्योंकि एक कंट्री क्या कर रही है, डायरेक्ट दूसरी कंट्री में आके इन्वेस्ट कर रही है और कंट्रोलिंग कर रही है, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। Disappearance of cottage and small scale industries. अब आप देख रहे होंगे कि अब क्योंकि एक कंट्री जो है अमेरिका सपोज इंडिया में आके इन्वेस्ट कर रही है थ्रू दी एफडीआई, यहाँ पर आके उसने क्या करा, एक, एक फैक्ट्री को जो है लगा दिया और यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ, बहुत सारे प्रोडक्ट बनाने लगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें तो ठीक है, लेकिन जो यहाँ की लोकल मार्केट है अगर वो उससे कॉम्पिटिशन से जो है वो सही से बना ही नहीं पाए प्रोडक्ट, ठीक है, क्योंकि अब इनकी टेक्नोलॉजी जैसी जैसी इसकी स्किल्स यूज़ कर रहे हैं वैसे ये यूज़ नहीं कर पा रहे, तो यहाँ के प्रोडक्ट क्या होंगे, धीरे धीरे ये मार्केट ख़त्म होती जाएगी। जैसे कि हम देख रहे हैं some of the product produce in cottage and village industry, जो छोटी छोटी इंडस्ट्रीज़ हैं वो धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि जैसे वो टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं वैसे ही टेक्नोलॉजी यूज़ नहीं कर पा रहे। Also under small scale industry had to disappear from the market FDI. ये एफडीआई की वजह से क्या हो गया, डिसअपियर होती जा रही है। Example of multinational soft drink, अब जैसे पहले सॉफ्ट ड्रिंक बनती थी कंट्रीज जो स्मॉल स्केल जो बनाते थे बिजनेसमैन, अब क्योंकि इन्होंने नई नई टेक्नोलॉजी नई नई जो है यूज़ करके बहुत अच्छे से उसकी ब्रांडिंग करके जो है वो प्रोडक्ट बेचना स्टार्ट कर दिया। अब ये इतनी अच्छी ब्रांडिंग और ये सब चीज़ें नहीं कर पाए तो इनके प्रोडक्ट क्या है, बिकना बंद हो गए और ये मार्केट से धीरे धीरे गायब होते गए। तो एक ये डिसएडवांटेज है कि जो लोकल, लोकल जो मार्केटर्स हैं, जो लोकल जो बिजनेसमैन है, उन्हें ये इस चीज़ का लॉस होता है। Contribution, contribution to the pollution. अब क्योंकि एक कंट्री दूसरी कंट्री में आकर अपने प्रोडक्ट को बना रही है तो जो फैक्ट्रीज बन रही है उसका जो बहुत सारा पॉल्यूशन है उस कंट्री को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा, ठीक है। अब उस एरिया को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा, तो ये एक पॉल्यूटेड भी जनरेट करता है। Foreign direct investment contribute to pollution problem in the country. The development countries have shift some of their pollution burns industry to the developing country. अब जो बहुत सारे पॉल्यूशन प्रोडक्ट जो प्रोडक्ट हैं, बहुत सारा जो पॉल्यूशन जनरेट करते हैं वो क्या करते हैं, वो अपनी कंट्री में ना उसको बनाकर दूसरी कंट्री में फैक्ट्री बनाते हैं और वहाँ पर जाकर उस प्रोडक्ट को बनाते हैं, जिससे कि जितना भी पॉल्यूशन है वो दूसरी कंट्री में हो, हमारी कंट्री में ना हो, ये वो सोचते हैं अपने बारे में बेनिफिट। तो ये एक डिसएडवांटेज है क्योंकि वहाँ पर वो प्रोडक्ट का जो है जितना ही पॉल्यूशन है वो नहीं, वहाँ नहीं हो रहा, ये वो यहाँ हो रहा है जहाँ पर उन्होंने एफडीआई के थ्रू इन्वेस्टमेंट किया है।
कल्चरल इरोशन, अब क्या होता है, एक कंट्री का जो है कल्चर, जैसे वो प्रोडक्ट, जैसे वो सारी चीज़ें बनाते हैं, जो उनके नॉर्म्स है, जो उनके ऑथेंटिक जो है, जो कल्चर है, वो सब ख़त्म होता जा रहा है। In all the countries where the F D I have made an inroad there has been a cultural shock experience by the local people adopting a different culture alliances to the country. अब जैसे कि एक कंट्री है, वहाँ पर जो है जिस तरीके के गारमेंट चलते थे, लेकिन अब क्योंकि एफडीआई के थ्रू अगर उन्होंने एक कंपनी जो है इस्टेब्लिश की यहाँ पर और जैसे गारमेंट चलाने लगे तो उन्होंने देखा कि वाओ ये कैसे अच्छे अच्छे गारमेंट हैं, ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे कपड़े हैं, तो उन्होंने क्या करा, उसे अडॉप्ट कर लिया और वो कपड़ों को पहनना स्टार्ट कर दिया। तो जैसा उनका कल्चर था, जिस तरीके से वो पहनावा था उनका, वो ख़त्म हो गया और उन्होंने उस चीज़ को दूसरी चीज़ को अडॉप्ट कर लिया। तो ये क्या होता है, कल्चर इरोशन हो रहा है। या जैसे अ, कुछ चीज़ें जो है बहुत अच्छी अच्छी बनाई और उनकी ब्रांडिंग बहुत अच्छे से करी, तो जो उनकी जो कल्चर की जो चीज़ें थी उनको वो धीरे धीरे ख़त्म कर देता है। The domestic culture either disappear और सफ़र टू बी सेट बैक, तो वो सफ़र भी कर सकते हैं और बेसिकली जनरली ख़त्म ही होते जा रहे हैं। तो ये था एक बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज ऑफ एफडीआई। अब पॉलिटिकल करप्शन, अब अगर एक कंट्री में जो है वहाँ की पॉलिटिकल जो गवर्नमेंट है वो करप्टेड है, ठीक है, तो वो क्या करती है, एक कंट्री को अलाउ करती रहती है, ठीक है ये प्रोडक्ट भी आप बना लो, ये प्रोडक्ट भी बना लो, ये प्रोडक्ट भी बना लो, डजेंट मैटर वो कंट्री के लिए अच्छा है, वो इकोनॉमिक ग्रोथ कर रहा है कि नहीं, वो हो सकता है वो जो प्रोडक्ट हम, अ, जो बना रहे हैं वो हमारी जो है, अ, लोगों के लिए वो अच्छा नहीं है, फिर भी वो बन रहा है क्योंकि दूसरी कंट्री ने यहाँ पर एफडीआई के थ्रू क्या करा है, इन्वेस्टमेंट किया है। और क्यों किया है, क्योंकि वहाँ का हमारी गवर्नमेंट जो है वो है करप्श-, करप्टेड है। तो ये क्या कर सकता है, FDI influences the poly-, uh, political setup for achieving their personal gain. वो गवर्नमेंट वहाँ की क्या है, वो सोच रही है कि मेरा पर्सनल गेन होना चाहिए। उसने सोचा कि एक गवर्नमेंट सपोज एक अमेरिका लेते हैं, दूसरा ले लेते हैं हम जापान, ठीक है, हम जापान ले लेते हैं। अब जापान ले लिया और एक हमने अमेरिका ले लिया, तो उसने क्या करा, अमेरिका की जो गवर्नमेंट है उसने क्या किया, यहाँ पर इसकी गवर्नमेंट से बातचीत कर ली, कुछ पैसे दे दिए कि आप हमारे क-, इस कंट्री में कुछ हमें बनाने दो प्रोडक्ट। उन्होंने बोला ठीक है, वी आर एग्री, ठीक है। तो अब यहाँ की गवर्नमेंट ने कुछ पैसे ले लिए और यहाँ का इन्होंने अपना पर्सनल बेनिफिट देखा, ड-, इन्होंने अपनी कंट्री का बेनिफिट नहीं देखा, ठीक है। तो अब इससे क्या होगा कि जो ये प्रोडक्ट बना रही है जो लोगों के लिए अच्छा नहीं है, तो यहाँ पर ये अपना पर्सनल बेनिफिट देखते हैं। Political setup for achieving their personal gain, most of the Latin American countries have experience such as problem. ये आपने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा जो है अमेरिकन कंट्रीज़ में कुछ एक्सपीरियंस ऐसे मिले हैं, example like drugs trafficking, laundering of money, ठीक है, एक्सेट्रा। तो ये सारे क्या हैं, हमारे पॉलिटिकल करप्शन के पॉइंट्स हैं। इन्फ्लेशन इन इकोनॉमिक, इन्फ्लेशन को भी ये इंक्रीज करता है। The presence of FDI has also contribute to the inflation of the country. They spend lot of money of on advertisement and on the cons- uh, consumer promotion. This is done at the cost of the consumer and the price of increases. अब वो क्या करता है, एक प्रोडक्ट की ब्रांडिंग करने में बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर देते हैं, जिसके बाद जो वो प्रोडक्ट है जब वो मार्केट में आता है तो उसका प्राइस जो है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। प्राइस ज़्यादा हाई होने की वजह से जो कस्टमर है वो बहुत ज़्यादा उसे हाई रेट पे खरीदता है। तो ये एक इन्फ्लेशन का कारण हो सकता है। तो this is also the disadvantage of FDI. अब ट्रेंड्स इन इंडिया एफडीआई और policies. Trends of FDI in India. अब क्या क्या ट्रेंड चल रहे हैं। अब जैसे कि हमने देखा था कि 1991 के बाद जो क्राइसिस हुए तो इंडिया ने क्या करा, एफडीआई को अलाउ कर दिया कि आप आओ हमारी हमारी कंट्री में जो है इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है, जिससे हमारी कंट्री में जो है हमारी कंट्री की एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज हो, स्किल्स जो है हम रिसोर्सेज सीखें वहाँ के, वहाँ की टेक्नोलॉजी को यूज़ करें, प्लस हमारे पास फॉरेन करेंसी भी आ जाए। तो ये कुछ हमारे ट्रेंड्स हैं एफडीआई के। Foreign direct investment in India is the most influential financial resource, especially for emerging sector. Foreign direct investment help to exploring a wide range of opportunity and utilizing the same attain the desired, desired level of development and the nation. तो बेसिकली ये इसलिए करा गया था कि जो है हमारी जो कंट्री है वो इकोनॉमिक लेवल पे ग्रोथ करे। वो क्यों कैसे कर पाएगी, जब हमारे पास अच्छी स्किल्स होगी, हमारी टेक्नोलॉजी अच्छी होगी, हमारे पास फॉरेन करेंसी ज़्यादा से ज़्यादा होगी, तो ये इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, हम डेवलप कर सकते हैं। जो भी डेवलपिंग कंट्री है वो डेवलप में कन्वर्ट हो सकती है। The world economic, including both the developed countries and, uh, other emerging countries, are facing some varying trends of foreign direct investment in recent year. तो recent year काफ़ी सारी ये चीज़ें हमने देखी हैं। Analyzing the trend of foreign direct investment in the India shows that the rising and the main, uh, reason, reasons for such as increasing are due to new government policy and various initiative, initiative such as Make in India. अब मेक इन इंडिया से क्या हुआ है, मेक इन इंडिया के आने के बाद हमारे पास बहुत सारी जो है एफडीआई इंक्रीज हुई है और इन्वेस्टमेंट हमारे पास बढ़ी, क्यों हम इंडिया जो है इंडियन, इंडियन प्रोडक्ट को ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं, ठीक है, और फॉरेन कंट्री क्या कर रही हैं, आकर यहाँ पर इन्वेस्ट कर रही हैं और अपने, अ, यहाँ पर आकर, जिससे कि इंडिया की जो है वो डेवलपमेंट डे बाय डे जो है वो ग्रोथ कर रही है वो India. The country has faced evolved trend of the foreign direct investment due the building investor friendly climate in the country है, thereby enabling the ease of doing the business. अब ये बहुत सारी जो पहले रेस्ट्रिक्शन थी एफडीआई में, अब उन सबको कुछ कुछ कम कर दिया, कुछ लिबरलाइज हो गए हैं, जिससे कि बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं वो इजीली इन्वेस्ट कर पा रही हैं इंडिया में, और जिसकी वजह से जो है हमारी कंट्री जो है वो ग्रोथ कर रही है और इकोनॉमिक लेवल पे अब वो, अ, बूस्ट कर रही है और इंक्रीज हो रही है।
कुछ ये डेटा है हमारे पास। Despite projects of global economic of to recover 2021, Albert Harrison and the UNCTAD expert FDI flows to remain weak due to uncertainty over the evolution, uh, of for the COVID-19 pandemic. The organization had projected 5 to 10% FDI slides in 2021 in the last year World Investment Report. तो देखा गया है कि अभी क्या है, कोविड नाइन्टीन का दौर चल रहा है, बहुत ज़्यादा दिक्कत है लोगों में, तो इस वजह से क्या है एफडीआई जो है वो कम हो गया हमारा, फाइव टू टेन परसेंट जो है वो नीचे गिर गया है 2021 में। देखा जा रहा है कि अगर स्थितियां सुधरी तो एफडीआई में जो है इंक्रीज भी हो सकता है। Japan has been leading the list of investor countries to invest in India. अभी देखा गया है कि जो है जापान जो है सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहा है with twenty nine point zero nine percent of the total FDI equity inflow during the January 2021, followed by the uh, Singapore, uh, this 25.46% and the USA 12.06%. The computer and software hardware has emerged as the top sector of during the first 10 month of the financial year. तो ये सारे हमारे डेटा हैं जो हमें बताते हैं कि, अ, कोविड नाइन्टीन होने की वजह से कुछ जो है हमारे एफडीआई में जो है कमी आई है, लेकिन देखा जा रहा है कि अभी जापान जो है वो लीडिंग कर रही है बाकी कंट्रीज से, ठीक है। प्लस ये भी देखा जा रहा है कि जैसे ये क्राइसिस ख़त्म होता जाएगा तो हमारे एफडीआई जो है वो इंक्रीज हो सकते हैं। Foreign direct investment in India 2021, the measure taken by the government on the fronts of FDI policy reforms, investment facilitation and ease, ease of doing business have resulted in increased FDI inflows in India. In the country of India has attracted the total FDI inflow of US dollar 72.12 billion during April to January 2021। अब क्योंकि हमारी 2021 की जो पॉलिसीज थी एफडीआई की, तो उसके थ्रू देखा गया हमने काफ़ी सारे लिबरल कर दिया और बहुत ही आसान तरीके से जो है जिससे कि फॉरेन कंट्रीज़ जो फॉरेन कंपनीज जो है वो आके यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकें, बहुत इजी कर दिया, जिस वजह से क्या है हमारी जो है यहाँ पर ये इनफ्लो जो है यूएस डॉलर 72.2 बिलियन जो है वो हमारा अप्रैल टू जनवरी 2021 में इंक्रीज हुआ है, इतना हुआ है हमारा एफडीआई। अब FDI in sector, restricted sector, prohibited sector और unrestricted sector. Restricted sector FDI, अब एफडीआई तो बेसिकली फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यानी एक कंट्री दूसरी कंट्री में इन्वेस्ट करती है डायरेक्टली, जिसमें उसका वो उसका पूरा कंट्रोल होता है, जैसे लैंड परचेज कर लेना, ठीक है, और वहाँ की वोटिंग राइट्स मिल जाना, पूरा कंट्रोल होना, ठीक है। तो ये होता है हमारा FDI, जहाँ पर एक कंट्री दूसरी कंट्री में जाके डायरेक्ट इन्वेस्ट करती है। अब यहाँ रेस्ट्रिक्टेड एरिया क्या है कि किस किस रेस्ट्रिक्ट का मतलब बेसिकली होता है कि अगर आपको यहाँ पर ये प्रोडक्ट बनाना है या मैन्युफैक्चर करना है या फैक्ट्री लगानी है तो आपको एक पर्टिकुलर परमिशन लेनी पड़ेगी, कुछ कंडीशंस है वो फुलफिल करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप यहाँ पर उसको अलाउ कर सकते हो। तो restricted means that something can be done under certain condition. अगर आपको ये सारी चीज़ें करनी है तो ये कुछ कुछ कंडीशंस है, उन कंडीशन को आप जब फुलफिल करोगे उसके बाद ही आप स्टैब्लिश कर सकते हो या FDI के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हो। तो इन कंडीशन को फुलफिल करना ज़रूरी है। तो ये होता है हमारा रेस्ट्रिक्टेड सेक्टर। रेस्ट्रिक्टेड में हमें परमिशन लेने की ज़रूरत होती है और जो कंडीशंस हैं उन कंडीशन को हमें फुलफिल करना होता है। तो ये हमारे हैं banking, public sector and defence industries, broadcasting content services, print media and cable networking, petroleum and natural gas, cellular air transport services, insurance, private security agency and multi brand retail trading. तो ये है हमारे कुछ restricted sector in FDI। Next है प्रोहिबिटेड सेक्टर FDI। तो FDI तो वही था कि एक कंपनी ने दूसरी कंपनी में क्या करा, कंट्री में जाके इन्वेस्ट कर लिया, डायरेक्ट इन्वेस्ट कर लिया और वहाँ पर उनकी कंट्रोलिंग पावर पूरी ले ली। लेकिन प्रोहिबिटेड क्या होता है, प्रोहिबिटेड में जो है एक गवर्नमेंट बिल्कुल भी अलाउड नहीं करती कि आप ये प्रोडक्ट हमारी कंट्री में जाके इन्वेस्ट, फैक्ट्री नहीं डाल सकते, आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तो ये कुछ प्रोहिबिटेड सेक्टर्स होते हैं। Prohibited means that there is no possibility of doing something. FDI is prohibited in the following sector. तो इसकी कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं होती कि आप यहाँ पर आके इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये बिल्कुल ही मना होता है, बिल्कुल ही मना। आप किसी भी तौर पे यहाँ पर आके इन्वेस्ट नहीं कर सकते, किसी दूसरी कंट्री में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। अब ये कौन-कौन से हैं, lottery business including government, private lottery, online lotteries, मतलब ये सारे लॉटरीज जितने भी होते हैं इन पे प्रोहिबिटेड होते हैं। गैम्बलिंग, बैटिंग इंक्लूडिंग कैशन, ठीक है, chit funds, Nidhi fund, Nidhi company, training, transfer development right, TDRs, real estate business, construction of firms, house, real estate business does not include development to townships, जो construction, residential, commercial permission, roads, bridge, manufacturing, cigarette, ठीक है, सिगरेट्स और जितनी भी सारी तंबाकू, ये सब कुछ होते हैं, इन सब पे जो है हमारे जो है प्रोहिबिटेड है। Activities sector not open to private sector investment, example auto, atomic energy, energy and railway operations, इन सब पर क्या है, प्रोहिबिटेड है। यहाँ पर बिल्कुल भी अलाउड नहीं है एक कंट्री दूसरी कंट्री में जाके इन्वेस्टमेंट कर सके, बिल्कुल ही मना है, that is prohibited sector.
अनरेस्ट्रिक्टेड सेक्टर एफडीआई, तो एफडीआई तो बेसिकली वही है कि एक कंट्री में आप क्या आप डायरेक्ट दूसरी कंट्री में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, थ्रू दी आपने वहाँ पर फैक्ट्री परचेज कर ली और वोटिंग राइट मिल गए, प्लस वहाँ पर पूरी कंट्रोलिंग हो गई। अब अनरेस्ट्रिक्टेड क्या होता है, जिसमें क्या है रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आप यहाँ पर गवर्नमेंट क्या करती है दूसरी दूसरी कंपनीज को अलाउड करती है कि आप आओ और यहाँ पर आकर हम इन्वेस्ट करो। तो माइनिंग, माइनिंग में जो है अलाउड है, मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है, माइनिंग में export, except mining the mineral separation of titanium bearing mineral and uses, ठीक है, इस, इसको छोड़ के बाकी में अलाउड है। Manufacturing related commercial activity, information technology related activities, e commerce permitted in market place models and not the inventories based on model. Also it applies only the business to business e-commerce and not business to commerce e-commerce. तो इन सब में क्या है अनरेस्ट्रिक्टेड है, इनमें अलाउड है एफडीआई, आप इजीली कर सकते हो, एक कंट्री में जाके दूसरी कंट्री में क्या कर सकते हो, इन्वेस्ट इजीली कर सकते हो। Sector in which FDI is allowed in India, FDI limits and percentage which allowed, मतलब कितनी परसेंट अलाउड है और कहाँ कहाँ अलाउड है एफडीआई, किन किन सेक्टर में अलाउड है, वो कुछ लिस्ट अब हम यहाँ पर देखते हैं। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर जो है सेक्टर्स हैं और ये एफडीआई की लिमिट्स है जो हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। एंट्री रूट क्या है, एंट्री रूट में ऑटोमेटिक है या फिर गवर्नमेंट के थ्रू है। ऑटोमेटिक होता है कि जहाँ पर आपको गवर्नमेंट की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं होती, और गवर्नमेंट अप्रूव्ड होता है जहाँ पर गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ती है, बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन होते हैं, उसके बाद ही आप एफडीआई में जो है इन्वेस्ट कर सकते हो। तो एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंड्री में क्या है, हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक है। प्लांटेशन में है हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक है, ठीक है। माइनिंग में, माइनिंग में ये सारी चीज़ों में जो है अलाउड है ऑटोमेटिक। सिमिलर प्लांटेशन में है कॉफ़ीज़, रबर्स, ठीक है, और इसमें फ्लोटिंग, डेवलपिंग, प्रोडक्शन, इन सब में जो है अलाउड है। माइनिंग में इन सब में अलाउड है, और इन सब में क्या है गवर्नमेंट की परमिशन लेनी होगी, गवर्नमेंट की परमिशन के बाद ही आप माइनिंग में इन सब में अलाउड कर सकते हैं, ठीक है। पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस, इन सब में जो है जो है ऑटोमेटिक अलाउड है। पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस में जो 49% जो है ऑटोमेटिक है, बाकी जो है गवर्नमेंट ने रेस्ट्रिक्ट लगा रखी है, आप इनमें अलाउ नहीं कर सकते, और अगर करना है तो government through the government route आपको यहाँ पर जो है एफडीआई के थ्रू इन्वेस्ट करना होगा। नेक्स्ट है डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग, इसमें 100% ऑटोमेटिक 49% है, और अब 49% जो है गवर्नमेंट रूट के थ्रू, यानी गवर्नमेंट जब अलाउ करेगी तभी आप यहाँ पर कर सकते हैं। ब्रॉडकास्टिंग में 100% ऑटोमेटिक है, इसमें ये हमारे ये सब चीज़ों में हमें अलाउड है। ब्रॉडकास्टिंग में 100% ऑटोमेटिक है, लाइक केबल नेटवर्क अंडरटेकिंग, इन सब में 100% जो है अलाउड है ऑटोमेटिक, मतलब इसमें आपको गवर्नमेंट की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
Broadcasting content services, FM, ठीक है, इन सब में जो है 49% जो है वो उसके बाद जो है आपको गवर्नमेंट से जो है परमिशन लेनी होगी, उसके बाद ही आपको इन सब में अलाउड है। मतलब गवर्नमेंट की परमिशन के बिना आप यहाँ पर जो है FDI के थ्रू इन्वेस्ट नहीं कर सकते। यहाँ पर ऑटोमेटिक है चैनल्स, ठीक है, इन सब जगह। और 26% जो है गवर्नमेंट, अ, गवर्नमेंट की परमिशन के बाद यहाँ पर आपको अलाउड होगा। सिमिलर 100% जो है यहाँ पर गवर्नमेंट जो है गवर्नमेंट की कंडीशंस है कि गवर्नमेंट जब अलाउ करेगी तभी आप यहाँ पर जो है अलाउड हो सकता है, अदरवाइज नहीं होगा। तो गवर्नमेंट की परमिशन आपको यहाँ पर चाहिए होगी और यहाँ पर भी गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए होगी, यहाँ पर आपको गवर्नमेंट परमिशन नहीं चाहिए होगी, ठीक है। नेक्स्ट है पब्लिकेशन ऑफ, ठीक है, यहाँ पर भी गवर्नमेंट की जो एडिशंस हैं यहाँ पर गवर्नमेंट की परमिशन 100% चाहिए होगी, लाइक न्यूज़पेपर इन सब में। और सिविल एविएशन एयरपोर्ट में ऑटोमेटिक है, यहाँ पर आपको गवर्नमेंट परमिशन की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर 49% जो है ऑटोमेटिक है, उसके बाद जो है गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ेगी। Government routes 100% automatic for NRI, NRI के लिए जो है 100% ऑटोमेटिक है। सिविल एविएशन में जो है ऑटोमेटिक कर रखी है 100%। कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट 100% ऑटोमेटिक है। इंडस्ट्रियल पार्क 100%, सैटेलाइट 100%, प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसी में 74%, जिसमें 49% जो है ऑटोमेटिक है, 49 से बाकी 74 जो है वो गवर्नमेंट रूट के थ्रू हो सकती है। टेलीकॉम सर्विसेज में 49% ऑटोमेटिक है, बाकी जो है गवर्नमेंट रूट से ही हो सकती है। कैश एंड कैरी में 100% ऑटोमेटिक है और ई कॉमर्स में 100% ऑटोमेटिक है। सिग्नल ब्रांड रिटेल ट्रेडिंग में 49% जो है ऑटोमेटिक है, उसके बाद गवर्नमेंट के थ्रू आप ले सकते हैं। 51% मल्टी ब्रांड रिटेल्स है जो है गवर्नमेंट के थ्रू आप ले सकते हैं। ड्यूटी फ्री शॉप्स ऑटोमेटिक है, ठीक है। रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर में ऑटोमेटिक है, इन सब चीज़ों में 100%, ठीक है। एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन ऑटोमेटिक है 100%। बैंकिंग प्राइवेट सेक्टर 49% ऑटोमेटिक है, बाकी जो है गवर्नमेंट रूट से आपको लेना पड़ेगा। 20% जो है बैंकिंग पब्लिक सेक्टर में आपको अलाउड है। 100% CIC credit information companies 100% automatic है। इंफ्रास्ट्रक्चर 49%, इंश्योरेंस में है 49% ऑटोमेटिक, पेंशन सेक्टर में 49%, 49% पावर एक्सचेंज में 100%, एटीएम में हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटिक है, आरबीआई सेबी आरडीआई में, ठीक है। ऑटोमेटिक जो है 100% है। ग्रीन फील्ड में 100% में forty, seventy four percent automatic है और 74 के बाद गवर्नमेंट रूट के थ्रू आपको जो है यहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। फूड प्रोडक्ट में 100% government. Foreign portfolio investment FPI, Foreign portfolio investment FPI. अब बेसिकली एफपीआई होता क्या है, तो देखो एक कंपनी, एक कंट्री है इंडिया, एक कंट्री है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया। अब ऑस्ट्रेलिया कंपनी चाहती है यहाँ पर इन्वेस्ट करना, ठीक है। एक तरीका है कि वो एफडीआई के थ्रू इन्वेस्ट करे, ठीक है। दूसरा तरीका है कि वो यहाँ के कुछ शेयर परचेज कर ले, यहाँ के कुछ कंपनियों के शेयर परचेज कर ले, ठीक है, जहाँ पर शेयर परचेज करके वो उसका डिविडेंड ले सके, लेकिन वहाँ पर उसके पास कंट्रोलिंग जो है वो नहीं होगी, ना ही वोटिंग राइट्स होंगे, क्योंकि वो वहाँ पर क्या कर रही है, एक शेयर परचेज कर रही है या जो वहाँ की सिक्योरिटी है उसे परचेज करके वहाँ पर वो इन्वेस्ट कर रही है जिससे वो प्रॉफिट अर्न कर सके। तो ये होता है हमारा फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट एफपीआई। तो एफपीआई में बेसिकली क्या होता है, यहाँ पर शेयर, यहाँ पर जो है शेयर परचेज किए जाते हैं, ठीक है, बॉन्ड्स परचेज किए जाते हैं, जिससे कि वहाँ पर क्या हो, इन्वेस्टमेंट हो सके, ठीक है। तो foreign portfolio investment FPI consist of securities and letter and other financial assets held by investor in another country. तो देखो यहाँ पर यही बात कही गई है कि यहाँ पर क्या होता है कि एक कंट्री जो है वो दूसरी कंट्री में क्या करती है, शेयर परचेज कर लेती है, ठीक है। वहाँ पर कुछ क्या करती है, शेयर परचेज करके जिससे कि वो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर लेती है और वहाँ से वहाँ के डिविडेंड के रूप में प्रॉफिट अर्न करती है। ये होता है हमारा FPI. It does not provide the investor with direct ownership. ये डायरेक्ट ऑनरशिप नहीं देती क्योंकि आप उस कंपनी के उस कंट्री में शेयर ही परचेज कर रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पर आपको ऑनरशिप नहीं मिलती है। Of a company assets and relatively liquid depending on volatility of the market. तो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, एक कंट्री दूसरी कंट्री में थ्रू दी शेयर या अदर सिक्योरिटी परचेज कर लेती है और इन्वेस्ट करती है वहाँ पर, ठीक है। लेकिन एफडीआई में क्या होता है, एफडीआई में वहाँ पर वो जाकर ल-, लैंड परचेज करती है या बिजनेस सेटअप करती है, लेकिन एफपीआई में वहाँ पर जाकर वो कुछ, अ, जो शेयर वगैरह परचेज कर लेती है जिससे कि वो वहाँ के प्रॉफिट्स को ले सके। तो ये होता है हमारा एफपीआई। अब एफपीआई जो है यहाँ पर पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट कुछ स्कीम्स होती हैं और कुछ यूरो इश्यूज किए जा सकते हैं। तो स्कीम्स में हम पढ़ेंगे F P I, Q F I, N R I और इसमें हम पढ़ेंगे G D R, A D R, I D R, F C C B, ठीक है। वन बाय वन हम इन्हें देखते हैं। तो पहले देखते हैं हम यहाँ पर एफ आई आई यानी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट। अब क्या होता है, एक फॉरेन फॉरेन कंपनी अगर इन्वेस्ट करना चाहती है इंडिया में तो वो कैसे इन्वेस्ट करेगी। अब ए-, क्या एक रैंडम पर्सन आकर तो फॉरेनर इन्वेस्ट नहीं कर सकता ना इंडिया में कि, अ, मैं एक पर्सन फॉरेनर है एक वो जाकर इन्वेस्ट कर दे डायरेक्टली वहाँ के शेयर परचेज कर ले कम, अ, इंडिया में आके कंपनी के, तो ऐसा नहीं होता। उसको एक इंस्टीट्यूशनल के जरिए यहाँ पर इन्वेस्ट करना पड़ता है। वो जो इंस्टीट्यूशनल होते हैं वो होते हैं हमारे एफ आई आई।
और उनको ही परमिशन होती है कि वो यहाँ पर आकर जो है शेयर परचेज कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के थ्रू यहाँ पर देखा है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो है ये क्या करती है, शेयर मार्केट जो है शेयर इशू करती है, शेयर परचेज और सेल करती है। तो अगर यहाँ पर फॉरेन कंट्री को शेयर परचेज करने हैं तो उसको क्या करना पड़ेगा, एफ आई आई ही वो ज़रिया है कि वो वहाँ से परचेज कर सके। तो एक अगर फॉरेनर रैंडमली चाहता है कि वो शेयर आके यहाँ पर आकर इन्वेस्ट कर ले इंडिया में आके, तो वो नहीं कर सकता, ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर वो पहले एफ आई आई में जाए और वहाँ पर जाकर उसके थ्रू यहाँ पर इन्वेस्ट करे तो इन्वेस्ट कर सकता है। तो एफ आई आई क्या करती है, एक पी नोट्स यानी पार्टिसिपेटरी नोट्स इशू करती है, जिसमें जो है फॉरेनर की आइडेंटिटी रिवील नहीं होती, वो उसके थ्रू यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकती है, शेयर परचेज कर सकती है। और काफ़ी टाइम पहले देखा भी गया है कि बहुत सारा जो है हमें फॉरेन करेंसी जो है वो फॉरेनर के थ्रू एफ आई आई के थ्रू हमें रिसीव हुई है। तो एफ आई आई क्या है, एक इंस्टीट्यूशनल है जो क्या करती है, जो स्टॉक, जो फॉर, जो शेयर में जो है इन्वेस्ट करती है। It is an investment और group of investor who bring F P I. Institutional investors includes insurance companies, pension funds and mutual fund. They participate in the secondary market of the company. To participate in the market of India, FII must register, uh, themselves with Security, Securities and Exchange Board of India, SEBI. तो जो ये इन्वेस्ट कर रही है एफ आई आई, इसको बहुत ज़रूरी है कि वो इंडिया में सेबी के अंदर रजिस्टर्ड हो, तभी वो क्या कर सकती है, यहाँ पर शेयर परचेज और सेल कर सकती है। उसी के द्वारा वो क्या कर सकती है, इन्वेस्ट कर सकती है। तो फॉरेन फॉरेन जो फॉरेनर्स होते हैं वो अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो एफ आई आई के थ्रू जो है इंडिया में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ से हमारी फॉरेन करेंसी जो है, जो फॉरेन करेंसी है वो हमारे पास और ज़्यादा आती है। तो अगर हमें फॉरेन करेंसी रेज करनी है तो हम यहाँ पर एफ आई आई के थ्रू जो है ले सकते हैं। नेक्स्ट हमारा Q F I. Q F I होता है क्वालिफाइड फॉरेनर इन्वेस्टर। अब कौन-कौन इन्वेस्टर जो है वो इंडिविजुअल यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं कि उसकी जो कंट्री है, पहली कंडीशन है financial action task force of, F A T का मेंबर होना बहुत ज़रूरी है। क्यू एफ आई जो मेंबर, जो इंडिविजुअल जो है, अगर वो यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं इंडिया में तो उसको इसका मेंबर होना ज़रूरी है। दूसरी कंडीशन है international organisation of securities commission I O C U S का सिग्नेटरी होना ज़रूरी है। तो ये कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, उसके बाद ही वो क्या कर सकता है, इंडिया में इन्वेस्ट कर सकता है। तो इंडिया में इन्वेस्ट करने के लिए एक फॉरेन कंट्री को ये दो कंडीशन फुलफिल करनी चाहिए। ये दो कंडीशन अगर फुलफिल हो जाएंगी तो वो क्या कर सकता है, यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकता है। ठीक है, रेसिडेंट इन, Resident in a country that is a member of Financial Action Task Force F A T E और country that is a member of a group which is a member of F A T E. इसका हेडक्वार्टर जो है वो पेरिस फ्रांस में है। और रेसिडेंट, और दूसरी कंडीशन है resident in a country that is a signatory of I O S C O S M O M M M O U और signatory of a bilateral M O U with Securities and Exchange Board of India SEBI, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर जो है मैड्रिड में है। तो बेसिकली ये दो, दो कंडीशन हैं, ये फुलफिल होंगी तभी वो ये यहाँ के फॉरेनर्स जो हैं वो क्या कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं इंडिया में, ठीक है। तो ये दो कंडीशन फुलफिल होना ज़रूरी है। नेक्स्ट है हमारा N R I. N R I क्या होता है? Non residential resident Indian. A non resident Indian N R I is an Indian citizen who residence in Indian in India for less than 182 days, यानी 182 दिन से जो कम भारत में रहे हों फाइनेंशियल ईयर के दौरान, वो क्या कहलाते हैं हमारे एन एन आर आई, यानी non resident Indian. Days during the course of the preceding year, जो प्रीसीडिंग ईयर्स है उसमें, ठीक है। और दो और who has gone out for India और who stay outside India for the purpose of employment other purposes. तो वो जो इंडिया से बाहर गए हों किसी पर्पस से गए हों, लाइक एम्प्लॉयमेंट या कोई अदर पर्पस, ठीक है, तो वो हमारे कहलाते हैं एन आर आई। अब एन आर आई का बहुत बड़ा रोल है हमारे इन्वेस्टमेंट में। तो जितने भी एन आर आई हैं जो इंडिया से बाहर रहते हैं वो क्या करते हैं, इंडियन कंपनी में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। तो एक ये बहुत बड़ा सोर्स है हमारे पास जो है इन्वेस्टमेंट का, कि बाहर से जो हमें फॉरेन करेंसी चाहिए तो वो एन आर आई के जो है वो बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आती है। लास्ट ईयर भी देखा गया था कि काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट जो है आर बी आई के, ओ सॉरी, एन आर आई के थ्रू यहाँ पर आई है इंडिया में। तो the N R I and F P I routes increase the amount of N R I investment in India. तो जो, जो एन आर आई हैं वो क्या करते हैं, यहाँ की जो कंपनियां हैं वहाँ पर बहुत सारे शेयर परचेज करते हैं, बहुत सारी इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो इनके थ्रू बहुत सारी देखी गई है कि इनके द्वारा जो है बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आई है इंडिया में। This investment will be more sustainable since NRI investor are long term investor compared with other foreign investors. तो देखा गया है कि जो एनआरआई जो इन्वेस्ट करते हैं वो ज़्यादा सस्टेनेबल होते हैं रेदर देन अदर, क्योंकि ये, आ, जो है अपनी कंट्री में ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं, प्लस लॉन्ग टर्म होती है, जो है शॉर्ट टर्म के लिए नहीं करते। और ये देखा गया है कि अगर ये इन्वेस्ट कर रहे हैं तो ये सस्टेनेबल इन्वेस्टमेंट, ये जल्दी विड्रॉ भी नहीं करते। PM Modi has been hosting conference with the global fund managers and before the pandemic, pandemic से पहले एक मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई थी, attend the large NRI Event in a several countries. तो बहुत सारी कंट्रीज़ में जो एनआरआई की मीटिंग हुई थी वो ऑर्गेनाइज की गई थी इसके थ्रू कि ज़्यादा से ज़्यादा कैसे इनको जो है मोटिवेट किया जा सके कि कंट्री हमारी इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करें और इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिले। तो RBI has a create some key market infrastructure like allowing custodian banks reforms on NRI investment flow. तो ये क्या करता है, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट, बहुत सारी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड कर रहा है कि आर ज़्यादा से ज़्यादा हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट हो, इसके लिए वो बहुत सारे इन्वेस्टमेंट कर रहा है। और क्या कर रहे हैं, जैसे कि आप अगर वो अपनी करेंसी में कर रहे हैं तो उस करेंसी को कैसे कन्वर्ट किया जा सके, रुपीज़ को कैसे कन्वर्ट करना, इसके लिए कस्टोडियन बैंक जो है वो रखे गए हैं, जिससे कि वो इंडियन करेंसी को डॉलर में कन्वर्ट करे और डॉलर कन्वर्ट करके वापस उन्हें इंडियन करेंसी में जो है उनका अमाउंट मिल सके। ठीक है, तो इस तरीके से एनआरआई को क्या है ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जा रहा है कि वो हमारी कंट्री में आकर ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करें। नेक्स्ट अब हम यहाँ पर देखते हैं जीडीआर। अब जीडीआर क्या होता है, global depository receipt. Global depository receipt, इसको पहले एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। तो देखो, अगर हमें फॉरेन, फॉरेन करेंसी चाहिए, ठीक है, फॉरेन फंड चाहिए, तो हम कैसे उसको रेज करेंगे? उसके लिए हमें ज़रूरत है कि हम फॉरेन कंट्री के जो मेंबर्स हैं उन्हें बोलें कि यहाँ पर आके इन्वेस्ट करें, तो कैसे इन्वेस्ट, इन्वेस्ट करेंगे? और अगर वो करेंगे तो अगर वो जिस करेंसी में कर रहे हैं उसी करेंसी में उन्हें जो है चाहिए होगा। ठीक है, तो एक एग्जाम्पल यहाँ पर देखते हैं, इंडियन कंपनी शेयर इशू। तो अगर एक इंडियन कंपनी जो है शेयर इशू कर रही है और वो चाहती है कि जो इंडियन जो मेंबर हैं वो तो सारे जो हैं वो सारे शेयर तो परचेज करें ही, प्लस वो क्या करें फॉरेनर से भी क्या करें फंड रेज कर सके, मतलब इंडियन तो करेंगे करेंगे प्लस फॉरेनर भी करें। तो वो कैसे करेंगे, वो इंडियन कंपनी क्या करती है शेयर इशू करती है, बहुत सारे शेयर को इशू करती है। ठीक है, जब वो शेयर इशू करती है तो वो शेयर किस करेंसी में इशू करती है, रुपीज़ के सिम, रुपीज़ में। ठीक है, क्योंकि हमारी करेंसी क्या है, रुपीज़ है। तो share of local currency in Indian currency, Indian currency में शेयर इशू करें और वो किसमें करें, डिपॉजिटरी बैंक में। डिपॉजिटरी बैंक क्या करता है, इंडियन करेंसी को कन्वर्ट करता है। क्या करता है ये, कन्वर्ट करता है, convert share Indian rupees to dollar. ये क्या करता है, डॉलर में उसे कन्वर्ट करता है। ठीक है, issue depository receipt against this share, और इस शेयर के अगेंस्ट क्या करता है, डिपॉजिटरी रिसिप्ट इशू करता है, जो कि होता है हमारा डॉलर में, जो कि किसमें होता है हमारा डॉलर में। Depository receipt denominated in an in as US dollar, US dollar में होता है, जिसे हम बोलते हैं, जो रिसिप्ट इशू करते हैं डिपॉजिटरी बैंक डॉलर की फॉर्म में, उसे हम बोलते हैं ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट, यानी कि जीडीआर।
तो ये होते हैं हमारे ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट, जो कि इंडियन जो करेंसी, इंडियन करेंसी में जो शेयर इशू किए गए थे उसको कन्वर्ट करके, उसका कन्वर्जन करके, उसको डॉलर में कन्वर्ट करके, रिसिप्ट में कन्वर्ट करके उसको ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट बनाया जाता है, जिससे कि फॉरेन करेंसी, जो फॉरेन कंट्री के मेंबर्स जो हैं वो भी आके इंडियन कंपनी में जो है इन्वेस्ट कर सके, वहाँ के शेयर परचेज कर सके। ठीक है, तो ये था हमारा full concept of global depository receipt. अब ग्लोबल रिसिप्ट के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो GDR is a negotiable instrument. Negotiable instrument का मतलब होता है कि आप उसको जो है एक्सचेंज करके या उसको चेंज करके जो है उसको कैश में कन्वर्ट कर सको, ठीक है, दैट इज नेगोशिएबल, जो चेंज जो एक्सचेंज करते हैं, ठीक है। And can be trade, uh, traded freely like any other security, ये एक एनी अदर सिक्योरिटी की तरह ही होता है। In other In the Indian context, a GDR is an instrument issued abroad by the Indian company to raise fund. तो ये इंडियन कंपनी जो है वो इशू करती हैं जीडीआर, वो किस लिए करती हैं, जिससे कि फंड को रेस किया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा फंड को रेस किया जा सके और फॉरेन करेंसी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया में आ सके। In some foreign currency and listed on the foreign foreign stock exchange. Obvious है कि वही जो है जो रेस कर सकती है फंड, जो फॉरेन स्टॉक एक्सचेंज में जो लिस्टेड होंगी कंपनी वही। A holder of GDR can at any time convert in into the number of share is represent. तो वो जो है वो, अ, जो शेयर्स हैं उनको क्या कर सकती है, कभी भी जो कन्वर्ट कर सकती है, ज़्यादा कर सकती है, कम कर सकती है, ठीक है, मतलब जितने उनके फंड की रिक्वायरमेंट होगी उसके according. The holder, the holder of GDR do not carry any voting right but only dividend and capital appreciation. तो क्या होता है, उनको जो है वोटिंग राइट नहीं होता, क्योंकि वो वहाँ क्या कर रहे हैं, जाके सिर्फ शेयर ही परचेज कर रहे हैं, तो उन्हें कंट्रोलिंग, वोटिंग पावर, राइट्स, ठीक है, ये सब कुछ नहीं मिलता, उन्हें सिर्फ डिविडेंड मिलता है और कैपिटल एप्रिसिएशन मिलता है। कैपिटल एप्रिसिएशन का मीनिंग यहाँ पर है कि अगर कोई शेयर जो है वो दस रुपये का है, बाद में उसकी जो वैल्यू इंक्रीज हो जाती है, सपोज बारह रुपये हो जाती है, तेरह रुपये हो जाती है, तो दैट इज कैपिटल एप्रिसिएशन, ठीक है, तो ये मिलता है उन्हें। Many Indian companies such as Reliance, Wipro, etcetera raised money through issue GDR. तो ये बहुत सारी कंपनीज जो है इंडियन कंपनीज हैं जो, जो फंड रेज करती हैं फॉरेन फॉरेन करेंसी या फॉरेन कंट्री से थ्रू दी जीडीआर। तो जीडीआर के थ्रू वो बहुत सारा जो है फॉरेन मार्केट से फॉरेन करेंसी को रेज करती हैं, फॉरेन फंड को रेज करती हैं। तो that is all concept of GDR, global depository receipt.
एडीआर, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। अब अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट बिल्कुल जीडीआर की ही तरह है। अब जीडीआर में क्या होता था, वहाँ पर एक इंडियन कंपनी थी और वो शेयर इशू करती थी, ठीक है, और उसको वो डॉलर में कन्वर्ट करके जीडीआर इसका रिसिप्ट में कन्वर्ट कर देती थी। सिमिलर यहाँ पर एडीआर में है। तो देखो यहाँ पर इंडियन कंपनी जो है वो अपने इंडियन पीपल से तो फंड रेज कर रही है, प्लस वो चाहती है कि फॉरेन फॉरेनर जो है वो भी आके इंडियन कंपनी में इन्वेस्ट करें और वहाँ से भी वो फंड रेज करें। तो क्या करती है, इसके लिए वो शेयर इशू करती है, बहुत सारे शेयर इशू करें, ठीक है। अब वो जो शेयर इशू करेगी वो है इंडियन करेंसी रुपीज़ में, ठीक है, share of local currency Indian currency. तो वो उन्होंने क्या करा, इंडियन करेंसी में शेयर को इशू किए। अब शेयर इशू किए और डिपॉजिटरी बैंक में उसको क्या करा, डिपॉजिटरी बैंक ने उसको कन्वर्ट कर दिया। किसको, इंडियन करेंसी को। Convert share Indian rupees to dollar, किसमें कन्वर्ट कर दिया, डॉलर में कन्वर्ट कर दिया। यानी जो पहले थी रुपीज इंडियन रुपीज में, अब उसे कन्वर्ट कर दिया गया डॉलर में। इशू रिसिप्ट अगेन, अब इसके बदले उन्हें रिसिप्ट्स मिल गई, receipts again this share in USA, United State of America, किसमें, डॉलर में, ठीक है। तो जीडीआर तो था ग्लोबल, मतलब वो जो है हर हर कंट्री में चलेगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सिर्फ यूएसए में ही जो है रिसिप्ट उसके अगेंस्ट ही इशू की जा रही है, मतलब यूएसए में ही वो सेल होगी और यूएसए में ही परचेज की जाएगी, ठीक है। तो ये क्या हो रही है, पर्टिकुलर यूएसए के लिए ही यूज हो रही है, तो इसीलिए इसका नाम है एडीआर, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। तो ये क्या हो रही है, डिपॉजिटरी रिसिप्ट डोमिनेटेड, क्या इसको डोमिनेट करती है, डॉलर को, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट एडीआर, क्योंकि यहाँ पर जो है सेल और परचेज जो है वो सिर्फ यूएसए में ही हो रही है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं एडीआर, जहाँ पर जो परचेज शेयर की होगी वो भी यूएसए में होगी और यहाँ पर सेल भी। तो यहाँ पर क्या होती है, इसको डॉलर में कन्वर्ट करके सिर्फ एडीआर इसलिए क्योंकि ये यहीं पर यूज होगी, यूएसए में ही यूज होगी और कहीं नहीं होगी, ठीक है। तो ये हमारा जो फुल एग्जाम्पल के थ्रू हमने एडीआर को समझा। अब हम कुछ इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो ADR the depository receipt issued by company in the USA, तो यूएसए में ही होती है, अभी मैंने आपको बताया था, are known as American depository receipt, उसे हम अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट के नाम से जानते हैं। ADR brought, bought and sold, मतलब वहाँ से हम वहीं पर हम खरीदते हैं और वहीं पर हम सेल करते हैं। तो in American market like regular stock, ठीक है, रेगुलर स्टॉक्स हो गए, जो भी हो गए, सारी चीज़ें एडीआर के अंदर यानी यूएसए के अंदर ही सारी चीज़ें होंगी। It is similar to GDR, ये जीडीआर की तरह सिमिलर है, बट जीडीआर में ग्लोबल होता है और यहाँ पर अमेरिका, मतलब वहीं पर ही अमेरिका के अंदर ही परचेज होगी और अमेरिका के अंदर ही सेल होगी, ठीक है। Except that it can be issued only American citizen and can be listed And traded on stock exchange of USA. तो वही यूएसए के अंदर जो स्टॉक एक्सचेंज के अंदर जो लिस्टेड होंगी उन्हीं को ये इशू किए जा सकते हैं। तो ये था हमारा ADR, American depository receipt. IDR, Indian depository receipt. अब अगर एक इंडियन कंपनी को फॉरेन करेंसी चाहिए तो वो फॉरेन फंड जो रेस करने के लिए क्या करती है, शेयर इशू करती है। अब सिमिलर अगर फॉरेन कंट्री में फॉरेन कंपनी को जो है इंडियन करेंसी चाहिए तो वो क्या करेगी, फॉरेन शेयर इशू करेगी, फॉरेन कंपनी अपने शेयर इशू करेगी, ठीक है। तो एक एग्जांपल के थ्रू हम यहाँ देखते हैं। देखो फॉरेन कंपनी शेयर इशू, अब एक फॉरेन कंपनी है वो शेयर इशू करती है अपनी कंट्री में, ठीक है, लेकिन वो चाहती है कि यहाँ पर जो इंडियन जो है वो भी इन्वेस्ट करें हमारी कंपनी में आके, ठीक है। तो क्या करती है, वो शेयर इशू करती है जो कि है डॉलर में, अपनी करेंसी में जो है शेयर इशू करेगी। Share of local currency dollar, depository bank में वो क्या करती है, इशू करती है। अब डिपॉजिटरी बैंक क्या करता है, उसको कन्वर्ट करता है, मनी को कन्वर्ट करता है किसमें, इंडियन रुपीज में, किसको, डॉलर को, डॉलर को, ठीक है, यहाँ डॉलर को वो इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करती है। तो यहाँ पर डॉलर था, अभी किसमें कन्वर्ट हो चुकी है, इंडियन में, इंडियन रुपीज में। Issues receipt against this share Indian currency, तो ये किसके अगेंस्ट करती है, इंडियन रुपीज के against. Depository receipt denominated in Indian currency, अभी किसको डिनोमिनेट करती है, इंडियन करेंसी को, तो इसी को बोलते हैं हम आईडीआर, इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। ये रिसिप्ट में कन्वर्ट कर देती है किसको, जो शेयर होता है उसका डॉलर का, उसको कन्वर्ट करके इंडिया, इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करके उस रिसिप्ट में उसको इशू कर देती है, तो उसको हम बोलते हैं हम आईडीआर, यानी इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। तो ये था हमारे एग्जाम्पल के थ्रू, हम इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं। IDR, Indian depository receipt. An Indian depository receipt is a financial instrument denominated in the form of depository receipt. Receipt के अगेंस्ट हमें ये इशू किए जाते हैं। It is created by an Indian depository to enable foreign company to raise fund Indian security market. तो इंडियन कंपनी से, इंडियन सिक्योरिटी से जो भी उसे फंड रेज करना है तो फॉरेन, फॉरेन कंट्री क्या करती है, फॉरेन कंपनीज यहाँ से जो है फंड रेज करती है। According to SEBI guidelines, IDR are issued to Indian resident in the same way domestic share issue. Similar है उन दोनों की तरह। The issuer company makes a public offer in Indian and resident can be bid in exactly the same format and method as they bid for Indian shares. तो सिमिलर वही बात यहाँ पर कही गई है कि अगर जो, जो फॉरेन कंट्रीज है, फॉरेन कंपनीज है, वो यहाँ पर इन्वेस्ट करके यहाँ के शेयर इशू करके यहाँ से अगर वो फंड रेज करना चाहती है तो इंडियन कंपनी और सिमिलर यहाँ के जो डोमेस्टिक पीपल है वो भी इस तरीके से क्या कर सकते हैं, फंड रेज कर सकते हैं। तो ये सेम प्रोसेस है दोनों के लिए। तो ये था हमारा आईडीआर, इंडियन डिपॉजिटरी रिसिप्ट।
F C C B foreign currency convertible bond. अब बेसिकली क्या होता है, एक बॉन्ड होता है, उसको हम क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं कभी भी इक्विटी में, ठीक है। तो ये हमारा कहलाता है foreign foreign currency convertible bond. तो फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड का मतलब है यहाँ पर आप उसे कन्वर्ट कर सकते हैं, issued by a country in a currency different than the own currency. तो कुछ अलग तरीके का होता है उनकी करेंसी के अलावा। Powerful instrument by which the currency raise the money in the form of foreign currency. तो एक ये पावरफुल इंस्ट्रूमेंट कहलाता है जिससे हम क्या कर सकते हैं, फंड रेज कर सकते हैं, फॉरेन करेंसी में फंड रेज कर सकते हैं। Bond act like both डेप्ट एंड इक्विटी इंस्ट्रूमेंट. तो इसको हम क्या कर सकते हैं, जो बॉन्ड है इसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं इक्विटी की फॉर्म में भी और डेप्ट की फॉर्म में भी, दोनों ही फॉर्म में इसे कन्वर्ट किया जा सकता है। Bond holder the option to convert the bond into company equity share. तो उसके पास एक ऑप्शन है, वो कभी भी इसको इक्विटी की फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकता है, चाहे तो डेप्ट, तो जब तक डेप्ट रहना चाहता है डेप्ट रह सकता है, और जब मर्जी उसका हो सके इक्विटी में उसे कन्वर्ट किया जा सकता है। Retain all feature of convertible bond. तो ये सारे फीचर्स इसके अंदर जो है अवेलेबल होते हैं, आप इसको कभी भी कन्वर्ट कर सकते हो अपनी करेंसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये था हमारा F C C B, foreign currency convertible bond. Difference between foreign direct investment and foreign portfolio investment. F D I और एफ पी आई में डिफरेंस क्या है? तो पहले देखो एफ डी आई तो आप क्या होता है, एफ डी आई में एक कंट्री दूसरी कंट्री में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करती है। जैसे एक कंट्री इंडिया, दूसरी जो कंट्री है वो है अमेरिका, ठीक है। अब अमेरिका क्या करती है, इंडिया में डायरेक्ट एक फैक्ट्री लैंड परचेज करके एक फैक्ट्री डालती है एक प्रोडक्ट बनाने मैन्युफैक्चरिंग के लिए। तो ये कहलाएगी हमारी एफडीआई, जिसमें उसने डायरेक्ट क्या किया, इन्वेस्ट किया, वहाँ के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिला, ठीक है, और वहाँ स्किल्स डेवलप करके उसने अपना बिजनेस स्टार्ट कर दिया, दैट इज एफडीआई। अब एफपीआई क्या होगा, वो यहाँ के कुछ, यहाँ की कंपनी के, इंडियन कंपनी के कुछ शेयर परचेज कर ले, तो ये क्या कहलाएगी हमारी, ये कहलाएगी हमारी एफपीआई। एफपीआई में क्या होता है, शेयर परचेज किए जाते हैं, यहाँ पर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं होती। एफडीआई में क्या होता है, उनके हाथ में कंट्रोल होता है, शेयर इश्यूज कर सकते हैं, वो, उनके पास वोटिंग राइट होता है, लेकिन एफपीआई में उनके पास सिर्फ वो शेयर ही परचेज करते हैं। तो foreign direct investment FDI, acquire of ownership by investing in assets of purpose of production. इनका पर्पस होता है प्रोडक्शन करके ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग किया जाए। Investment in securities like equity, general securities. तो ये क्या करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं सिक्योरिटीज़ में, लाइक शेयर, बॉन्ड, इक्विटी, ठीक है, इन सब में क्या करते हैं, ये इन्वेस्ट करते हैं। ये हाईली कंट्रोल होता है क्योंकि इन्हीं की जो है फर्म है, इन्हीं की कंपनी है, इन्हीं की जो है फैक्ट्री है, तो ये हाईली कंट्रोल होते हैं। ये नॉट हाईली कंट्रोल, क्यों कंट्रोल ही नहीं होता, इन्होंने जस्ट शेयर परचेज किए होते हैं, वहाँ की सिक्योरिटी परचेज की होती है, उनके राइट्स नहीं होते इनके पास।
लिमिट टेन परसेंट और मोर, और यहाँ पर लेस देन टेन परसेंट। ये लॉन्ग टर्म के लिए होती है, कब कोई फैक्ट्री डाल रहा है किसी कंट्री में या फैक्ट्री बना रहा है तो वो लॉन्ग टर्म के लिए ही करेगा, ठीक है, ये तो नहीं है एक दो साल के लिए। और ये शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं, कुछ टाइम के लिए शेयर परचेज किया उसके बाद उसको सेल कर दिया। इन्वेस्टर एक्टिव्स होते हैं, यहाँ पर पैसिव होते हैं, आप शेयर खरीद लिए ठीक है, यहाँ पर एक्टिव रहना पड़ता है, क्या प्रोडक्शन हो रही है, क्या मार्केटिंग है, क्या स्ट्रेटजीज है, सब पर ध्यान देना पड़ता है, नई नई टेक्नोलॉजी स्किल सब अपडेट करनी पड़ती है। यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पैसिव है। Investment is made in physical assets, यहाँ पर फिजिकल एसेट्स में जो है इन्वेस्टमेंट होती है, दिखता है आपको जो आपने एसेट्स परचेज किए हैं सारी चीज़ें। यहाँ पर क्या होता है, investment in made in financial assets, यहाँ पर जो फाइनेंस से रिलेटेड यानी कैश परचेज शेयर ये सब आप करते हो, ठीक है। तो ये होता है एफडीआई और एफपीआई में major differences. Promotion of FDI in India managed by Department of Industrial Policy and Promotion DIPP, तो ये इसको मैनेज करती है यहाँ पर, ठीक है। तो ये हमारा मेजर डिफरेंस था एफडीआई और एफपीआई में। Cost benefit analysis CBA, अब कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस होता क्या है बेसिकली? अब जैसे एक कंपनी क्या करती है, एक आ, किसी कंट्री में जाके इन्वेस्टमेंट करना चाहती है, कोई बिजनेस सेटअप करना चाहती है, शेयर परचेज करना चाहती है, तो मतलब वो कुछ भी काम करना चाहती है तो उससे पहले वो क्या करेगी, कॉस्ट मेजरमेंट करेगी कि मेरी इसको करने में कॉस्ट कितनी आएगी और उसके बदले मुझे रिटर्न कितना मिलेगा, मतलब कितना बेनिफिट होगा, उसको बनाने में कितनी कॉस्ट लग रही है और उससे मुझे रिटर्न कितना मिल रहा है। तो ये होता है हमारा कॉस्ट जो है एनालाइज करते हैं हम कि एक कंट्री में उसने क्या करी, एक फैक्ट्री लगाई, ठीक है, उसके बाद प्रोडक्शन करी, सब कुछ करा, उसके बाद उस प्रोडक्ट को सेल किया। तो ये सब करने से पहले कॉस्ट एनालिसिस होती है कि इस प्रोडक्ट को बनाने में इतनी कॉस्ट आ रही है, उससे बेनिफिट इतना होगा, ठीक है, उसका प्रॉफिट इतना होगा। तो ये सब कुछ एनालाइज करना कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कहलाता है, जो है CBA। It is a process by which business decision are analyzed, the benefit of a given situation or business or business related action are summed and then the cost associated with taking that action, uh, subtracted. तो बेसिकली वो जब भी एक्शन लेते हैं इसके बिहाफ पे कि हमारा बिजनेस वहाँ पर कैसा रहेगा, अगर हम इतनी कॉस्ट लगा रहे हैं तो हमें कितना बेनिफिट मिलेगा, इतनी कॉस्ट लगाने पे इतना बेनिफिट है, इतने रिटर्न्स है, इतने प्रॉफिट्स हैं, तो वो सब कुछ एनालाइज किया जाता है। उसके बाद ही एक बिजनेसमैन दूसरी कंट्री में बिजनेस सेटअप करता है, बिजनेस में जो है इन्वेस्टमेंट करता है, तो उसके बाद ही ये सारे डिसीजन लिए जाते हैं। That is cost benefit analysis CBA। Cost benefit analysis के प्रोसेस क्या है, अब किस तरीके से होता है, तो सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन ऑफ द कॉस्ट एंड बेनिफिट्स। तो सबसे पहले हम उसको क्या करेंगे, पहचानेंगे कि हमारी आखिरकार कॉस्ट क्या क्या लग सकती है। अगर हम दूसरी कंट्री में बिजनेस कर रहे हैं या किसी प्रोडक्ट में हम या किसी प्रोजेक्ट में हम अपना जो है इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वहाँ की कॉस्ट कितनी आएगी, उस कॉस्ट को आइडेंटिफाई करना कि मतलब इतनी इतनी कॉस्ट आ सकती है, ये ये हमारे चांसेस हैं, उसको आइडेंटिफाई करना। फिर उसके बाद इवेल्युएट करना कि ये ये हो सकते हैं, ये सब कुछ इवेल्युएट करना बहुत ज़रूरी है। इवेल्युएट नहीं करेंगे तो पता ही नहीं चलेगा कि हमारी कॉस्ट कितनी लग रही है और प्रॉफिट कितना हो रहा है। उसके बाद चॉइस ऑफ सिस्टम की चॉइस करना कि अगर हम ऐसा करेंगे, ये ऑप्शन लेंगे, वो ऑप्शन लेंगे, तो उसके अकॉर्डिंग हम उसको कैटेगराइज करके एनालाइज करके एट the end उसको चूज़ करते हैं कि हाँ अब ये प्रोजेक्ट जो है हमारा ठीक है, now we take this action. ठीक है, हम वो एक्शन लेते हैं कि अब ये ठीक है, इसको हमें चूज़ करना चाहिए और ये ठीक नहीं है, इसको हमें चूज़ नहीं करना चाहिए। तो ये कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। ये पूरा प्रोसेस होता है, उसके बाद ही हम निकाल पाते हैं कि एक जो हमें प्रोजेक्ट में जो है इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, और करनी चाहिए तो कितनी करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए तो कितनी नहीं करनी चाहिए। कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस, तो ये कुछ टाइप्स होते हैं सीबीए के, ठीक है, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस के। तो पहला है यहाँ पर पे बैक एनालिसिस। अब हमने कॉस्ट जो है एनालाइज कर ली कि हमारी अगर हम दूसरी कंट्री में इन्वेस्टमेंट करते हैं, इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करते हैं, उसके बाद हमारी कॉस्ट तो इतनी आ रही है, एक कॉस्ट इतनी आ रही है कि सपोज दस हज़ार करोड़ आ रही है। अब उसमें पे बैक हमें कितना मिल रहा है, मतलब दस हज़ार करोड़ अगर हमने लगाए एक प्रोजेक्ट में, हमने एनालाइज किया कि हमारी कॉस्ट तो इतनी निकल रही है, लेकिन अब मुझे उस पर पे बैक कितना मिल रहा है, क्या दस से ऊपर मिल रहा है, बारह करोड़ मिल रहा है या उससे ज़्यादा मिल रहा है, तभी हम उसमें क्या करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे। तो पे बैक एनालिसिस करना पड़ेगा कि पे बैक हमें कितना मिल रहा है फाइनली। नेट प्रेजेंट एनालिसिस, अब फर्म्स जो है जिस कंपनी में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं उस कंपनी की या अपनी कंपनी की कितनी वैल्यू है, हम कि हम कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो एनपीए हमारा कितना है उस ईयर का, वो हम देखेंगे। उसके बाद ही हम डिसाइड करेंगे कि हम कितना ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हैं और कितना ज़्यादा बेनिफिट ले सकते हैं। रिटर्न ऑन एनालिसिस, अब हमने देखा कि हमने इतना जो है कॉस्ट में इन्वेस्ट कर दिया, किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर दिया, अब उसके बाद हमें रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितनी मिलेगी, ठीक है, कि हमने इतना इन्वेस्ट किया, दस हज़ार करोड़ इन्वेस्ट किया तो हमें बारह मिल रहा है, पंद्रह मिल रहा है, कितना बेनिफिट हो रहा है। तो ये भी एक मेजर रोल प्ले करता है कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस सीबीए के अंदर। तो ये थे हमारे कुछ टाइप्स। अब यहाँ पर है cost benefit of FDI to home and host country. अब होम कंट्री क्या होती है, होस्ट कंट्री क्या होती है, पहले हम ये समझते हैं। देखो ये एक कंट्री है इंडिया, ठीक है, दूसरी कंट्री है हमारी अमेरिका।
अब, अब अगर अमेर-, अ, अमेरिका इंडिया में इन्वेस्ट कर रही है through the F D I, F D I क्या होता है कि अमेरिका ने अपनी एक फैक्ट्री इंडिया के अंदर लगाई, ठीक है, और वहाँ पर जो एम्प्लॉय वगैरह सब कुछ इंस्ट्रक्शन करके उसने प्रोडक्शन स्टार्ट कर दी। तो ये हो गई इसकी, ये है अमेरिका की होम कंट्री और ये है इसकी होस्ट कंट्री। इंडिया क्या हो गई, उसकी होस्ट कंट्री हो गई, ठीक है। अगर सिमिलर चेंज हो जाएगा कि इंडिया यहाँ पर इन्वेस्ट कर रही है तो उसके लिए वो होम कंट्री हो गई और ये होस्ट कंट्री हो गई, ठीक है। तो होम कंट्री कौन सी होती है, वो कंट्री होती है जो दूसरी कंट्री में जाके इन्वेस्ट करेगी, और जिस कंट्री में इन्वेस्ट करेगी वो कंट्री है होस्ट कंट्री, और जो बची जो खुद की कंट्री है वो है होम कंट्री, ठीक है। होम कंट्री और होस्ट कंट्री बहुत आर डिफरेंट. तो अब हमें देखना है कि कॉस्ट, वहाँ की कॉस्ट क्या आएगी और उसका बेनिफिट क्या होगा होस्ट कंट्री का और होम कंट्री का दोनों का। तो पहले देखते हैं हम होस्ट कंट्री का। देखो यहाँ पर होस्ट कंट्री का हम देखते हैं कॉस्ट क्या आएगी और उस पर बेनिफिट क्या होगा होस्ट कंट्री को ही, ठीक है। होस्ट कंट्री होपफुली आपको क्लियर होगा। तो host country, cultural and political interferences. अब होस्ट कंट्री जो कि जहाँ पर हम जो है अपनी कंपनी फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं तो वहाँ का कैसा कल्चर है, ठीक है। जैसे एक मैकडोनल्ड बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि इंडिया में जो है आलू टिक्की यूज़ करते हैं, तो वहाँ यहाँ का कल्चर है कि वो ये मांस वगैरह नहीं खाते, तो जैसे कल्चर होता है उसके अकॉर्डिंग चीज़ों को चेंज करना, ठीक है। पॉलिटिकल यहाँ की जो गवर्नमेंट है उनकी रूल्स कैसे हैं, उनके नॉर्म्स कैसे हैं, उनकी पॉलिसीज़ कैसी हैं, उसके अकॉर्डिंग जो है प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चरिंग करना, ठीक है। अब इसमें बेनिफिट क्या होगा, ये तो culture and political and interfaces देख लिए। नेक्स्ट पहले हम देखते हैं, कॉस्ट देख लेते हैं। Unhealthy competition to domestic player, players या मार्केटर्स हो गए यहाँ पर, ठीक है। तो अनहेल्थी कंपटीशन क्या होता है, अब एक वो जो अब अमेरिका जो है फैक्ट्री यहाँ पर डाल रही है, जो प्रोडक्शन कर रही है, अब इंडिया के जो लोकल जो मार्केटर्स हैं उनके पास इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी, इतनी अच्छी स्किल्स नहीं है, तो वो जो प्रोडक्ट बनाएँगे वो ज़्यादा से ज़्यादा सेल नहीं हो पाएँगे। तो एक कंपटीशन को, अनहेल्थी कंपटीशन को जो है बढ़ाती है, ठीक है। थ्रीट टू इंडियंस टेक्नोलॉजी, तो ये जो है एक थ्रीट, एक थ्रीट करती है जो हमारी जो टेक्नोलॉजी है उसको, कि टेक्नोलॉजी इनकी ज़्यादा अच्छी है और जो हमारी टेक्नोलॉजी इतनी वो अच्छी नहीं है, क्योंकि, अ, जो ये डेवलप कंट्री है, ठीक है, ये यहाँ पर आके इन्वेस्ट कर रही है। थ्रीट टू लोकल प्रोडक्ट, ठीक है, थ्रीट टू लोकल प्रोडक्ट। अब लोकल प्रोडक्ट क्या होता है, लोकल प्रोडक्ट होता है कि एक डोमेस्टिक कंट्री, डोमेस्टिक कंट्री जो उसके अराउंड है, ठीक है, उसके अराउंड जो लोकल जो मार्केटर्स हैं जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहे हैं वो क्या करेंगे, मैन्युफैक्चर करके जो वो सेल आउट करते हैं। अब वहाँ की टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी नहीं है, तो जो इंडियन चाहते हैं कि हमें अच्छा और सस्ता और अच्छे प्रोडक्ट मिले, तो अब अमेरिका जो है वो प्रोवाइड कर रही है, तो यहाँ के जो लोकल प्रोडक्ट हैं वो ख़त्म होते जा रहे हैं। Over utilization of local resources, over utilization हो रहा है प्रोडक्ट जो है लोकल रिसोर्सेज का, क्योंकि बाहर की कंट्रियाँ आके जो है यहाँ पर अपनी फैक्ट्रीज वगैरह, तो जो भी रिसोर्स है उसको फुल्ली यूटिलाइज कर रहे हैं। तो ये थी हमारी cost of FDI to host country. अब बेनिफिट्स क्या क्या हैं, इंप्रूविंग बैलेंस ऑफ पेमेंट। अब हमारे पास फॉरेन करेंसीज आ रही हैं तो हमारा बीओपी जो डेफिसिट में था, ठीक है, वो सरप्लस में भी होने के चांसेस, क्योंकि हमारे पास जो है जो है ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन करेंसीज आ रही हैं। अब बाहर की कंट्रियाँ जो है यहाँ पर आके इन्वेस्टमेंट करेंगे, यहाँ पे फैक्ट्रीज लगाएँगे, तो एम्प्लॉय जो है हमारा एम्प्लॉयमेंट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगा। सोर्सेज ऑफ टैक्स रेवेन्यू, वो यहाँ पर आके कमाएँगे तो यहाँ पर आकर उनको गवर्नमेंट को यहाँ पर टैक्स भी देना पड़ेगा। टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र, वहाँ की जितनी भी टेक्नोलॉजीज है ये अपनी होम कंट्री की, ये यहाँ पर लेकर आएँगे अपनी इंडिया में, और यहाँ के लोग जो है नई नई टेक्नोलॉजी से क्या सीखेंगे और नई नई टेक्नोलॉजी यहाँ पर आएगी और मैं जो है टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगी। तो ये भी एक बेनिफिट है हमारे होस्ट कंट्री के लिए। Building of economic and social infrastructure, अब यहाँ पर बिल्डिंग्स बनाएँगे, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, तो बैकवर्ड एरिया जो है उसको भी जो है डेवलप होगा, क्योंकि यहाँ पर जो है वो आ रही हैं टेक्नोलॉजी, स्किल्स, ठीक है, सारी चीज़ें लेकर आ रही हैं। तो यहाँ पर जो एरिया है वो इकोनॉमिकली भी ग्रोथ होगा, क्योंकि यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट दे रही है, एम्प्लॉय को स्किल्स दे रही है, एजुकेशन, तो ये सब कुछ मिल रहा है उनको, तो यहाँ पर क्या होगा, ग्रोथ ज़्यादा से ज़्यादा होगी। अब होम कंट्री के लिए क्या क्या कॉस्ट आएगी और क्या क्या बेनिफिट होंगे ये देखते हैं होम कंट्री के लिए, ठीक है। होस्ट कंट्री यहाँ पर क्लियर है। नेक्स्ट होम कंट्री, तो home country risk and political change. अब हो सकता है अमेरिका ने कुछ नई पॉलिसी बना दी कि आप नहीं कर सकते, ठीक है, इन्वेस्ट ये सबको नहीं कर सकते, तो पॉली जो वहाँ का पॉलिटिकल एनवायरनमेंट चेंज होगा तो कुछ जो नॉर्म्स हैं उनके चेंज होते रहेंगे। हिंडरनेस एंड डोमेस्टिक इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट, तो डोमेस्टिक जो इन्वेस्टमेंट है वो क्या होगी, खत्म होती जाएगी, क्योंकि वो बाहर जा जाके इन्वेस्ट कर रहे हैं, डोमेस्टिक में इन्वेस्ट ही नहीं कर रहे, तो यहाँ की अब इनकी खुद की जो डेवलपमेंट है वो नहीं हो पाएगी। इकोनॉमिक नॉन वेबिलिटी, तो ये इकोनॉमिकली जो ग्रोथ होना चाहिए वो नहीं हो पाएगी, क्योंकि वो बाहर से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करने के पर्पज से बाहर ही वर्क कर रहे हैं। एक्सप्लोरेशन ये क्या होती है, ये कि ख़त्म होती जा रही है, ठीक है। Investment abroad take away employment opportunity, जो खुद का एम्प्लॉयमेंट है वो नहीं बढ़ रहा, बाहर की जो है वहाँ ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर सब कुछ जो है वहाँ का ग्रोथ हो रहा है, यहाँ का होम कंट्री का नहीं हो पा रहा, ठीक है। बेनिफिट एफडीआई होम कंट्री के लिए क्या, एक्सेस टू मार्केट, अब मार्केट के लिए एक पहुँच मिलती है कि वो दूसरी कंट्रीज में जाकर भी क्या कर सकती है, मैन्युफैक्चरिंग कर सकती है, प्रोडक्शन कर सकती है।
एक्सेस टू रिसोर्स, रिसोर्सेज का सबसे ज़्यादा यूज़ कर सकती है और जो रिसोर्सेज उसे चाहिए वो दूसरी कंट्रीज़ में उन्हें अवेलेबल हो जाते हैं। रिड्यूस द प्रोडक्शन कॉस्ट, उनकी प्रोडक्शन कॉस्ट कम आ जाती है क्योंकि उनकी जो कुछ फिक्स कॉस्ट है वो तो लग ही रही है, लेकिन वो ज़्यादा से ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग कर पा रही हैं, ज़्यादा जहाँ रिसोर्स अवेलेबल है वहाँ पर उन्हें यूज़ कर रही है और प्रोडक्शन कर रही है, तो उनके लिए क्या होता है जो कॉस्ट है वो कम आती है। सपोज यहाँ जो इनकी, इनकी कंट्री है यहाँ पर लेबर ज़्यादा हाईली है और यहाँ पर लेबर के जो चार्जेस हैं वो कम है, तो इस तरीके से जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो कम हो जाती है। इन्वेस्टमेंट इंसेंटिव्स, इन्वेस्टमेंट जो है उन पे इंसेंटिव्स मिलते रहते हैं, ठीक है। तो ये सारे बेनिफिट्स होते हैं होम कंट्री के। तो ये बेनिफिट होम कंट्री के होते हैं, ये होस्ट कंट्री के होते हैं, ये कॉस्ट होती है होम कंट्री की और ये होस्ट कंट्री की। तो ये था हमारा cost benefit of home country and host country through in the FDI. So friends, video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। आप हमें Telegram group, Facebook page, Instagram और हमारे ब्लॉगर पे ही फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी।